एक आदमी है गंधर्व सेन नाम का। समझ में आ रहा है पूरा मामला? किसका किससे ब्याह हुआ, बेटा हुआ कि बेटी हुई, सारा स्पष्ट हो गया? तो बताओ पद्मावती के पापा का नाम क्या है? तो मम्मी का? और इन दोनों की बेटी का? गजब, तीनों पता है। तो इधर दूसरी तरफ एक आदमी था चित्रसेन। इसका मतलब क्या हुआ, इसकी शादी तो हुई पर किससे हुई पता नहीं, ये पता किसी स्त्री से हुई। तो ये हमें पता है कि चित्रसेन नाम के पुरुष की शादी, क्योंकि आज के जमाने में बताना पड़ता ना कि स्त्री से हुई कि पुरुष से हुई, तो स्त्री से हुई, लेकिन उसका नाम इस रचना में आया नहीं है। और इन दोनों की एक संतान हुई जिसका नाम है रत्नसेन। याद रहेगा? अब बताओ फार्मूला, ये क्या फार्मूला लगा? रत्नसेन की दो शादियां हुई, पहले किससे हुई? नागमती से, और बाद में पद्मावती से। रत्नसेन और पद्मावती का एक पुत्र हुआ, उसका नाम है कंवल सेन। रत्नसेन और नागमती के पुत्र का नाम है नागसेन। ये फैमिली ट्री आपके सामने बन गया पूरा। अब इसके बेस पे कहानी को समझ लेंगे। समझने के बाद ठीक से गंधर्व सेन, चंपावती, इनकी बेटी के नाम पद्मावती, पद्मावती का ब्याह हो गया रत्नसेन से, बाद में हुआ। इधर चित्रसेन का बेटा, चित्रसेन का जो इलाका है चित्तौड़ है, और ये वही कहानी है पद्मावत वाली जो फिल्म देखी होगी आपने, देखी फिल्म खली बली खली बली देखी आपने फिल्म? अरे तो ये वही कहानी है। और इनका इलाका है सिंहल द्वीप। सिंहल द्वीप वही है जहां मत्स्येंद्रनाथ गए थे।
मच्छंदरनाथ गए थे, ध्यान है आपको? फिर क्या हुआ था? कुएँ के अंदर बंद कर दिया था। और फिर गोरखनाथ लेके आए थे, जाग मछंदर गोरख आया। वही वही के राजा हैं गंधर्व सेन। ठीक है, अब देखिए कहानी क्या है। कहानी बहुत रोचक है, खूब हँसी मज़ाक होता है, सूफियाना भाव भी है इसके अंदर। तो कहानी की शुरुआत हुई है श्रीलंका से। सबसे शुरुआत में तो ये होता है कि कुछ खुदा का धन्यवाद किया गया है। खुदा के बाद मोहम्मद पैगंबर की बात है, पैगंबर के चार दोस्त खलीफाओं का ज़िक्र है। फिर शेरशाह सूरी उस समय दिल्ली का सुल्तान था तो उसका ज़िक्र है। शेरशाह सूरी के बाद जायसी ने अपने चार मित्रों का उल्लेख किया और इन सबको thank you thank you thank you thank you बोलने के बाद फिर रचना की शुरुआत की। कल मुझे किसी ने बताया बड़ा अच्छा कि रामचरित मानस की शुरुआत में तुलसीदास ने दुष्टों का धन्यवाद किया है, दुर्जनों को धन्यवाद दिया है। और उसका भाव यह है कि सब दुर्जनों का हे राक्षसों, भूतों, प्रेतों, दुष्टों, डाकुओं, चोरों, लफंगों, उचक्कों, तुम सबका बहुत बहुत धन्यवाद कि तुमने मुझे डिस्टर्ब नहीं किया। तुम सबसे हार्दिक निवेदन है कि मुझे डिस्टर्ब मत करना, मुझे रचना करने देना, वरना मेरी बहुत सारी ऊर्जा तुमसे लड़ने में खर्च हो जाएगी जो मैं सारी यहाँ लगाना चाहता हूँ। तो दुर्जनों की पूजा की है, धन्यवाद किया है, सब कुछ किया है। यहाँ इस भाव से नहीं किया, यहाँ तो कहते हैं कि मसनवी परंपरा में ऐसा करना ज़रूरी होता है, इसलिए किया है। वो सब करने के बाद कहानी की शुरुआत हुई। कहानी की शुरुआत श्रीलंका से हुई। श्रीलंका में हुआ ये कि गंधर्व सेन बहुत ताकतवर राजा है, चंपावती उसकी पत्नी है और दोनों की बिटिया हुई, उसका नाम उन्होंने पद्मावती रखा, क्योंकि पता किया तो पता लगा कि पद्मिनी स्त्रियों में बेस्ट उत्पाद उनके घर में हुआ है, तो उन्होंने कहा इसका नाम फिर पद्मावती ही रख देते हैं। ज्योतिषियों ने बताया। और फिर बच्ची बड़ी हुई, असीम सुंदरी थी, बारह साल की होकर संपूर्ण वयस्क हो गई। उस जमाने में वयस्क का मतलब बारह साल होता था। अब बारह साल की हो गई है बेटी और वो बड़ी परेशान है कि पापा मेरी शादी की बात नहीं करते हैं, मैं बड़ी हो गई हूँ लेकिन पापा शादी की बात नहीं करते हैं। पापा को लगता है कि मेरी बराबरी का कोई राजा दुनिया में है ही नहीं, मैं इसकी शादी किससे करूँ, कोई बराबरी का तो मिले तब तो शादी की बात करें। और पद्मावती इस बात से लगातार चिंता में घुली जा रही है कि मैं इतनी बड़ी हो गई हूँ, पापा ध्यान नहीं दे रहे। बारह साल की है अभी वो। तो पद्मावती की सहेलियाँ हैं और एक उसका जो बेस्ट फ्रेंड है उसका नाम है हीरामन, वो एक तोता है। तोता उसके साथ धर्म चर्चाएँ करता है।
लेकिन जब बारह साल की हुई तो पद्मावती क्योंकि सियानी हो गई तो पापा को लगा कि अब बेटी को अलग महल मिल जाना चाहिए। तो एक अलग सफ़ेद रंग का महल सात मंजिल वाला बनवाया और उसको दिया, जिसमें सातवें माले पर या सातवीं मंजिल पर पद्मावती रहती है। संकेत है कि वो खुदा है, सहस्रार चक्र पर रहती है। वहाँ रहने लगी, सहेलियाँ खेलती हैं, लेकिन वो मज़ा नहीं है लाइफ में। तोते से अपने मन की सारी बात कर लेती है। सहेलियों से डर लगता है कहीं सहेली किसी को कह दे, पापा को पता लग जाए तो। तोते से बोलती है, तोता मैं क्या करूँ? पापा समझते नहीं, क्या करूँ तोते? तोता समझाता कि देखो, समय पे सब होता है, चिंता ना करो, शादी तुम्हारी होगी, जल्दी होगी, मैं अपने तरीके से कोशिश करूँगा कि कुछ संकेत कहीं कर सकूँ। इतने में राजा को पता लग गया कि तोता बिगाड़ता है मेरी बेटी को। संभल के संभल के। मैंने ऐसी हँसी कभी नहीं देखी जिसमें आदमी लगी पक्षाघात या हृदयाघात कुछ हो सकता है। ऐसी मुझे ऐसा लगा ऐसा कुछ ना हो जाए, ठीक है। तो राजा को ऐसी भनक पड़ी है कि मेरी बेटी जो बिगड़ रही है उठ पटांग बात करती है, पापा शादी करवा दो। ये सारा तोता सिखा रहा है इसको। तो तोते को पता लग गया कि राजा मेरे बारे में पूछ रहे थे। तोता समझ गया कि तो पूछा है, अगर एक आध वाक्य और बोल देते साथ में तो मेरा तो काम तमाम हो जाता। अब तोता उद्विग्न रहने लगा। पद्मावती ने उसको बचा तो लिया, पर तोते को लग गया था कि एक आध बार तो उससे बचा लिया। जब पद्मावती दीदी नहीं होंगी और राजा ने बुला लिया अपने पास, तब मेरा क्या होगा? <laughs> अब तो निपटा देंगे मुझे। तो उसका मन था कि भाग जाऊँ, पर पद्मावती उसको बड़े स्नेह से रखती थी कि तोते मेरे पास ही रहना, जाना मत तोते, ऐसे करके। फिर एक खंड आया मानसरोवर खंड, कि मानसरोवर है, सब सहेलियाँ गई हैं, वाटर स्पोर्ट्स के लिए गई हैं, जल क्रीड़ाओं के लिए गई हैं। एक सरोवर है, स्विमिंग पूल समझ लीजिए, सब सहेलियाँ वहाँ पर खेल रही हैं, पद्मावती भी गई है, पर पद्मावती थोड़ी मतलब उन सबसे हायरार्की में ऊपर है, तो वो पानी के अंदर नहीं है, वो पानी के बाहर है, सहेलियाँ खेल रही हैं। और मानसरोवर बाग बाग हो रहा है कि साक्षात खुदा मेरे पास बैठा हुआ है। तो सहेलियों ने खेल खेला कि ऐसा करते हम हार हार फेंकेंगे, लेके आना होगा, और जो सखी नहीं ला पाएगी उसको अपना हार देना पड़ेगा। ऐसे में गरीब सी सखी है बेचारी, उसको हार नहीं मिला। अब वो रो रही है कि मैं हार कहाँ से दूँगी, मैं तो गरीब घर से हूँ। तो पद्मावती को लगा बेचारी परेशान हो रही। पद्मावती ने अपना अपना पैर सरोवर पर टच कर दिया। जैसे ही सरोवर पर पैर टच हुआ, सरोवर धन्य हो गया और सरोवर ने हार ऊपर तैरा दिया और सखियाँ खुश हो गई, क्योंकि साक्षात खुदा है ना भाई, परम तत्व है। ये ये बार बार ऐसे संकेत किए जा रहे हैं कि वो खुदा है, उसको मनुष्य ना समझे, उसको खुदा समझे। अब जिस समय ये हो रहा था, तोते को लगा ये सब बिजी है, यही समय ठीक है भागने का।
तो तोता चुपके से वहाँ से फुर्र से उड़ गया। और पद्मावती वहाँ से आई वापस सरोवर से, देखा तोता नहीं है। हाय मेरे तोते, हाय मेरे तोते, लेकिन तोता चला गया दूर। तोता सीधा उड़ते उड़ते जंगल में गया। जंगल के पक्षियों ने उसका बहुत आदर अभिवादन किया। जब उनको पता चला कि पद्मावती का बेस्ट फ्रेंड है तो उनको लगा भाई बहुत बड़ी ताकत वाला आदमी है, राजा के घर से आया, मज़ाक थोड़ा है। बड़ा सम्मान किया, पाँच छह दिन खातिरदारी हुई उसकी। तोते को लगा यहाँ ठीक लग रहा है, मेरी स्पीशीज के फ्रेंड है यहाँ पर, ये ठीक लग रहा है। खुश था, लेकिन इसी बीच में एक बहेलिए ने उस तोते को पकड़ लिया। अब तोता पिंजरे में है और बहेलिए ने ठान लिया कि इसको बेचेगा। पद्मावती दुखी है कि तोता कहाँ गया। राजा खुश है कि कमबख्त चला गया, अच्छा हुआ। तोता पिंजरे में है और यहाँ से कहानी बदलती है, चित्तौड़ चली जाती है। चित्तौड़ में राजा के घर में पुत्र हुआ है और पुत्र इतना गुणी है, ज्योतिषी ने कहा है यह विक्रमादित्य जैसा बनेगा, समुद्रगुप्त जैसा बनेगा, हर गुप्त जैसा बनेगा, इतना महान बनेगा। तो साथ में क्या बोल दिया है, यह जोगी का भेष धर के श्रीलंका जाएगा और पद्मावती से ब्याह करके आएगा। तो लोग खुश है कि क्या राजा पैदा हुआ है चित्तौड़ में, क्या राजकुमार हुआ है। उस राजकुमार का नाम रख दिया रत्नसेन। चित्रसेन का छोरा हुआ है, उसका नाम है रत्नसेन। एक ही अध्याय में रत्नसेन बड़ा भी हो गया है, ज्यादा टाइम नहीं दिया है। जैसे फ़िल्मों में होता कि बच्चा दौड़ रहा है, फिर दिखाया ऊपर बड़ा हो गया है, तो कुछ कुछ वैसे दृश्य में अचानक उसको बड़ा कर दिया है। अब जब बड़ा हो गया तो रत्नसेन राजा बन गया है। उसी बीच में एक व्यक्ति चित्तौड़ का श्रीलंका में हाट लगता है, तो उस हाट में जाके सामान खरीद के लाता है, यहाँ बेचता है। कुछ व्यवसायी हैं, व्यापारी हैं, वो लोग जा रहे हैं। एक गरीब सा ब्राह्मण आदमी है, उसके मन में है कि मैं अपनी गरीबी कैसे दूर करूं, उसको लगा मैं ट्राई करता हूँ, कुछ उधार उधार लिया कि मैं भी श्रीलंका जाऊँगा, कुछ ऐसा यूनिक मिल जाए वो खरीद के लाऊँगा, शायद मुझसे उससे कमाई हो जाए और मेरी गरीबी दूर हो जाए। तो गरीब ब्राह्मण भी श्रीलंका चला गया हाट में, और जैसे ही हाट में पहुँचा तभी बहेलिया हीरामन को लेके पहुँचा है। उस ब्राह्मण ने वैसे ही पूछा है क्या है भाई, तोते तो खूब मिलते हैं चित्तौड़ के आसपास भी। उसने कहा ये तोता ऐसा है, ज्ञानी तोता है, बोलता तो है ही, दर्शन धर्म किसी विषय बात कर लो, प्रकांड तोता है। तो ब्राह्मण ने उससे एक दो वाक्य बात की, उसने प्रकांडत्व दिखा दिया। तोते ने कहा खरीदो, फायदे में रहोगे। उसके मन में था कि यहाँ से निकलूं कम से कम, फिर देखूँगा कहाँ जाना है।
तो ब्राह्मण को लगा कि यार दम तो है इस तोते में। तो जितने पैसे लाया था वो पैसे दे के तोता खरीद लिया और चित्तौड़ पहुँचा। जैसे चित्तौड़ पहुँचा, राजा को पता लगा कि व्यापारी लोग आ गए। तो नियम ये कि सारे व्यापारी पहले राजा को दिखाएँगे क्या लेके आए हैं। जो राजा को पसंद आएगा वो रख लेगा, बाकी फिर हाट में बिकेगा। राजा ने बुला लिया सबको। ब्राह्मण भी आया तोता लेके। तोते के पास से राजा गुजरा। राजा ने कहा, इसमें क्या खास बात है? तोता बोला, तुझे पता नहीं मैं कौन हूँ, खरीद ले, मुझे फ़ायदे में रहेगा। राजा ने कहा, बड़ा सही लग रहा है तो। राजा ने कहा, बताओ क्या बात है? बोले, पद्मावती के बारे में बताऊँगा, तुमको कुछ अंदाज़ा नहीं है। राजा को लगा कि कुछ इंटरेस्टिंग बात तो करेगा ही करेगा ज़रूर। और राजा ने ये सोच के ब्राह्मण को एक लाख मुद्राएँ देके तोता खरीद लिया। ब्राह्मण तर हो गया कि बस, अगले सात पुश्ते, अब उसने नाम अंबानी रख लिया सरनेम अपना, कि अब से मेरा नाम अंबानी हुआ। <laughs> तो टेंशन खत्म हो गई उसकी। अब राजा ने तोता अपने घर में रखा और सोचा कि थोड़ा फुर्सत से बात करेंगे, जब फ्री टाइम होगा ना उस टाइम बात करेंगे, पूरा ठीक से ज्ञान प्राप्त करेंगे इससे। तो तोता वहाँ पर रहता था। राजा एक दिन शिकार खेलने चला गया। तोता वहीं था पिंजरे के अंदर। नागमती एकदम तैयार वैयार होके एकदम नहाने के बाद उसे खूब श्रृंगार विंगार किया हुआ है और अपने कमरे से निकल रही है बाहर। उसको सुंदर तो वो है ही, उसको सुंदरता का एहसास बहुत ज़्यादा अपनी। उसे बार बार लगता है कि इस दुनिया में तो कोई मेरे बराबर नहीं हो सकता। शीशा देखते शीशा घबरा जाता उसके सामने। <laughs> तो गुजरे तोता सामने देखा, उसको ध्यान आया कि तोता श्रीलंका से आया है और श्रीलंका की ब्यूटी की बात ही अलग मानी जाती है, उसको यही पता है। वहाँ पद्मिनी स्त्रियों का उत्पादन होता है तो उसको आइडिया है इस बात का। तो उसने तोते से पूछा बड़े कॉन्फिडेंस से, बोले, तोते, ये बता, तू श्रीलंका से आया है, मेरे जैसी सुंदर देखी तूने कभी? अब तोते को अपनी जान भी बचानी है और बात भी करनी है। तोते ने कहा कि देखो, जिस सरोवर में हंस नहीं होता, वहाँ बगुले को ही हंस समझा जाता है। उसने ये डायलॉग मारा। फिर बोला, आप टेंशन मत लो नागमती जी, सबसे सुंदर स्त्री वो है जिसका पति या प्रिय उसको प्यार करता हो। आपको रत्नसेन जी प्यार करते हैं तो आप सुंदर है, बस, क्यों टेंशन लेती है? पर ये कहने के बाद टेंशन ना ले, इसको बचा है क्या इसके बाद? उसे टेंशन लेके रहेगी, उसे कहा, ऐसे नहीं, ठीक से बता। उसने कहा, देखिए, मैं श्रीलंका से आया हूँ, मतलब यहाँ के हिसाब से आप ठीक हो, कोई दिक्कत नहीं है, <laughs> लेकिन तो मैं तो श्रीलंका से आया हूँ। श्रीलंका से क्या तुलना है, वहाँ पद्मिनी स्त्रियाँ गली गली मोहल्ले मोहल्ले में होती हैं, तो वहाँ से तुलना मत कीजिए। यहाँ क्योंकि लोग बगले को ही जानते तो बगलेपन में खुश रहिए आप, प्रसन्न रहिए।
नागमती को लगा कि अगर इस दुष्ट ने मेरे पति को ऐसा बता दिया तो मेरे पति को समझते थे ठीक से कि वो तुरंत सब छोड़ छाड़ के निकल जाएगा। राज दरबार कल्याण का राजा तो है नहीं, उसका तो कोई मतलब है नहीं, निकल लेगा तुरंत। तो उसने धाये को बुलाया, धाये से कहा, इस तोते को जान से मारो, उसी गर्दन काट देना। धाये बोली, जी मालकिन। तोते को ले गई, तोते ने समझा दिया होगा कि अगर मुझे मारा ना, राजा तुझे नहीं छोड़ेगा, ध्यान रखियो। और धाई को वैसे भी ऐसी हर कहानी में ही होता है कि ले गया, किसी और की गर्दन दिखा दी और छिपा के रख दिया, उसे छिपा के रख दिया। राजा शिकार से आया, देखा तोता नहीं, उसे कहा तोता? फिर नागमती ने बताया, फिर धाय को बुलाया, धाय को धमकाया राजा ने। धाय बोली, मैंने संभाल के रख लिया था इसीलिए, क्योंकि आप उसी गर्दन के चक्कर मेरी गर्दन काट देंगे तो मैं उसी गर्दन लेके आती हूँ, उसी को ले आती हूँ। फिर तोते को ले आई। राजा ने कहा, यार बड़ी इंटरेस्टिंग बातें हो रही जब से तुम आए हो। आराम से बैठा, बोला, बता तोते, बता क्या बात है। तोते ने कहा, सही बात तो ये कि आप नहीं पूछो, क्योंकि <laughs> क्योंकि आपका जो है ना लेवल वैसा है नहीं कि मैं ऐसा बताऊँ आपको। You don't deserve to be to go there, मतलब बाहर जाना आपने डिजर्व नहीं करते हो। राजा ने कहा, ऐसा नहीं, ठीक से बताओ, हम साबित करेंगे, बताओ ना क्या बात है। राजा ने कहा, देखो मैं श्रीलंका से आया हूँ, वहां पद्मावती नाम की एक लड़की रहती है और वो इतनी सुंदर है कि मैं आपको बताऊंगा तो आप नहीं संभल पाओगे, इसलिए मत पूछो मुझसे। अब ये कहने के बाद कोई रुकेगा? राजा कह रहा है, बता मुझे, कैसे नहीं बताएगा। फिर तोते ने बताना शुरू किया और जैसी वर्णन समाप्त हुआ <laughs> वैसे ही राजा बेहोश हो गया। अब राजा जी बेहोश हो गए हैं, क्यों? किसी सुंदर स्त्री का वर्णन सुन के बेहोश हो गए हैं। राजवैद्य आ गए हैं, राजा की माँ, राजा की पत्नी सब पंखा झल रही हैं। राजवैद्य आ रहे हैं, कोई पानी छिड़क रहा है, कोई दवाई, कोई नब्ज देख रहा है। सब करते करते लंबे समय के बाद राजा जी होश में आए। लोगों ने राहत की सांस ली, चलो राजा जी होश में आ गए। राजा जी ने राहत की सांस बिल्कुल नहीं ली। राजा जी बोले, मैं तो अमरपुर में चला गया, कहाँ मरनपुर में वापस आ गया हूं, मुझे अमरपुर जाना है। राजा की माँ रो रही है कि बेटा ऐसा नहीं कहते बेटा, हम बूढ़े हो गए बेटा। पत्नी कह रही है कि मैं हूं तो आप ऐसा क्यों बोलते हो, यार भाग यहाँ से, <laughs> ये कोई जिंदगी है। माँ ने बहुत रोका, पत्नी ने बहुत रोका, पर राजा ने ठान लिया कि अब तो हम श्रीलंका जाएंगे और पद्मावती को लेके आएंगे। तोता छिपा हुआ है सब, उसको पता है कि इस टाइम अगर मैं किसी की याद पड़ गया ना <laughs> तो जो वहां नहीं हुआ तो यहाँ तो हो जाएगा। उसको तो एक ही मिनट लगना है जिसके हाथ में आ जाएगा, तो वो अपनी जान बचाने में लगा हुआ था। तो आ जाएगा तो वो अपनी जान बचाने में लगा हुआ था। तो राजा ने घोषणा कर दी हम जाएंगे। तो इतने में सोलह हजार युवक आए, बोले कि सर आप जा रहे हैं, हमें भी ले चलिए प्लीज, बाहर तो फैक्ट्री है। तो शायद हमारी व्यवस्था भी हो जाए। <laughs> तो राजा बोले, चलो क्या दिक्कत है, वैसे भी भत्ता तो मिलता नहीं बेरोजगारी का, तुम चलो मेरे साथ चलो। तो उसके बाद से अब कहीं लिखा सोलह सौ, कहीं लिखा सोलह हज़ार, कहीं सोलह क्या होता है सहस्त्र, तो वो बड़ा कंफ्यूजन है, सोलह सौ है कि सोलह हज़ार है, अलग अलग जगह अलग अलग लिखा हुआ है। तो सोलह हज़ार युवक साथ में राजा जी निकले हैं श्रीलंका की यात्रा, चित्तौड़ से निकले हैं। चित्तौड़ देखिए और जाना है श्रीलंका, पूरा भारत पार करके जाएँगे नीचे तक। पहले भक्ति द्रविड़ से आई थी, ये जा रहे द्रविड़ की <laughs> लौट के जा रहे हैं, और सारी सेना इनकी जा रही है। खूब रास्ते में दिक्कतें हैं पर चलते जा रहे हैं। प्रेम पर चलने वाला कोई पथिक थकता है, तो चल रहे हैं सब लोग। और चलते चलते अंत में समुद्र आ गया, यानी दक्षिण भारत में वहाँ पहुँच गए जहाँ से श्रीलंका की यात्रा शुरू करनी है। वहाँ का राजा गणपति है। गणपति बहुत खुश हुआ कि चित्तौड़ के राजा आए हैं, पर ये जान के चकित है कि पैदल आए हैं और सोलह हज़ार लोग साथ में हो रहे हैं और उनके हाथ में कोई साजो सामान नहीं है, हथियार, गदा भाला कुछ भी नहीं है। तो वो आया, उसने कहा बहुत खुशी हुई कि आप आए, कैसे आना हुआ? बोले हम प्रेम के रास्ते पर चले हैं। वो समझ गया कि पीस टाइप का आदमी है, तो बोले अच्छा अच्छा आपका स्वागत है, आप यहाँ रहिए आराम से। फिर बोला हम यहाँ रहेंगे नहीं, हमको जाना है श्रीलंका। जब ये चलने लगा, ज्योतिषियों ने भी कहा कि मत जाइए, दशाएँ ठीक नहीं। बोला अरे प्रेम का राही दशाएँ देखता है, हम जाएँगे। गणपति ने कहा कि हमारे जलवायु वैज्ञानिक बता रहे हैं कि समुद्र में स्थिति ठीक नहीं है इस समय, कोई तूफान उफान आ सकता है। अरे प्रेम का राही समुद्र देखता है, तूफान देखता है, नावें दिलवाइए हमें। गणपति कहा ठीक है नावें ले जाओ, नाव डूबेगी कोई बात नहीं, नहीं नाव बनवा लेंगे हम। तो सोलह हजार नावें करवा दी, सब नाव में बैठ गए, श्रीलंका की ओर चल पड़े। सात समुद्र पार है श्रीलंका। बोले इस पुस्तक के हिसाब से पुराने जमाने के लोग ही बोलते सात समुद्र पार में तेरे पीछे पीछे आ गई। तो वो जो वो जो सात समुद्र हैं, वो सात समुद्र कौन से हैं? सात समुद्र कौन से हैं? तो क्षार समुद्र है, क्षीर समुद्र है, उदधि समुद्र है, मानसर समुद्र है, किलकिला समुद्र है। इन सब समुद्रों को पार करते करते अंत में जब मानसर में पहुँचे, जो आखिरी समुद्र है, बड़ा अच्छा एहसास सबको होने लगा कि बड़ी सुंदर सुरम्य रमणीय स्थान पर आ गए हैं। सामने श्रीलंका दिख रहा है। श्रीलंका भारत के लोगों का यूरोपिया हुआ करता था उस जमाने में कि आदर्श राज्य है। कुछ पता था नहीं तो उनको लगता था कि वही सबसे दूर है। और जैसे तट पे उतरे, इतने खुश कि कहाँ आ गए यार, कहाँ चित्तौड़ में फंसे होते, गर्मी बहुत होती थी यहाँ तो बड़ा अच्छा माहौल है। उनको भूमध्य रेखा का अंदाजा नहीं था कि कौन से डिग्री पे गए हैं, लेकिन वहाँ तो अच्छा, यहाँ तो बहुत ही अच्छा है।
और जैसी वहाँ पहुँचे, तोता साथ साथ चल रहा है। तोता रास्ते भर में साथ साथ है कि कोई बाधा है तो मैं दूर करूँगा, क्योंकि गुरु सुआ जही पंथ दिखावा। तो तोता तो गुरु है जो रास्ता दिखा रहा है, वो साथ साथ चल रहा है। जैसी वहाँ पहुँचे रत्न सेन ने पूछा, बड़ी अच्छी जगह है तोता, ये कौन सी जगह है? तोता बोला, यही है जहाँ आना था, श्रीलंका आ गए हैं। बोला, अब आगे का रास्ता बताओ। तोते ने कहा, यहाँ के राजा की बेटी है वो, छिछोरापन मत करना कुछ भी, बहुत पिटाई हो जाएगी यहाँ पर। ऐसा करो, यहाँ शिव जी का मंदिर है, वसंत पंचमी के दिन मैं जुगाड़ सेट करता हूँ कि पद्मावती वहाँ पर आए पूजा करने के लिए, आप वहीं बैठ जाना भिखारी बन के, तो योगी या भिखारी का भेष धर के बैठ जाना, वो आएगी आपको भीख देगी, उसी समय बात बात हो जाएगी, फिर आगे का देखेंगे। उससे कहा, धन्य है तोते जी आप, हम ऐसा ही करेंगे। लेकिन विरह में इतना व्याकुल है, शिव जी के मंदिर चला गया, उसको विरह फील हो रहा है बहुत ज्यादा, अब तक मिला नहीं है, पहले विरह फील हो रहा है उसको, और विरह के ताप से दग्ध हो रहा है कि हे ईश्वर मैं क्या करूँ। तब ऊपर से आवाज आई, मानुष प्रेम भयो वैकुंठी, नाहि ते काह छारेक मोठी। इस सही ज्ञान मिल रहा है ऊपर से भी, मनुष्य के जीवन में प्रेम हो तो वैकुंठ हो जाता है, वरना तो दो मुट्ठी राख के बराबर है। इतने में जो पद्मावती है उसको भी अज्ञात कारणों से विरह होने लगा। योग का असर है सारा का सारा। उसको भी लग रहा है कि मुझे इतना विरह क्यों लग रहा है। इतने में तोता उड़ता हुआ पहुँचा। तोते को देख के बड़ी खुशी, मेरा बेस्ट फ्रेंड वापस आ गया है। फिर तोते ने बताया कि तुम्हारे लिए गया हुआ था, मैं लगातार प्रयास कर रहा था, मजाक मत समझो, चित्तौड़ का राजा सेट करके ले आया हूँ यहाँ पर, और बहुत सुंदर राजा है, बहुत स्मार्ट राजा है। पद्मावती को लगा कि, उन बातों से पद्मावती को लगा कि मैं संसार की सबसे, उसे जब बताया ना कि नागवती सबसे सुंदर है, तुम्हारे सामने तो कुछ नहीं है, तो उसे कॉन्फिडेंस ज्यादा हो गया अचानक। बोली अच्छा रत्नसेन क्या चीज है मेरे लिए। तोते को तो ज्यादा तारीफ कर दी लगता है मैंने। फिर तोते ने कहा ठीक है तुम बहुत स्मार्ट हो, इतना हीरो मत बनो, कम नहीं है वो भी, दुनिया में उससे अच्छा कोई नहीं है, चुपचाप ठीक से बात कर लो उससे, फिर कोई नहीं मिलेगा, फिर कहोगी बारह साल की होगी शादी नहीं हो रही मेरी, तो इसलिए ठीक से बिहेव करो, ज्यादा भाव मत खाओ। तो वो तुरंत कंट्रोल, बोली हाँ मैं समझ गई, मैं समझ गई, मैं ज्यादा भाव नहीं खाऊँगी, मैं उससे बात करूँगी। फिर तोते ने कहा <laughs> आप ना कुर्सी पकड़ लीजिए प्लीज, है ना, मुझे बड़ी चिंता हो रही है कि कहीं इसको बोलते हैं कि मतलब बिना प्रयास के, बिना ऐसी इंटेंशन के होने वाली मृत्यु, कि किसी ने भाई अचानक दिल फेल हो जाए, हार्ट अटैक हो जाए, कुछ हो जाए, हँसी के मारे थोड़ा सा ऐसे कर लीजिए, ठीक है।
दो साल की जेल होती है इसके लिए, क्योंकि ऐसा जानबूझ के नहीं किया गया। जानबूझ के तो फिर तीन सौ सात लग जाती है। चलिए। तो उसके बाद तोते ने कहा तो इससे पद्मावती से कि देखो, मैंने उसे सेट कर लिया है, वसंत पंचमी के दिन आएगा, वहाँ पूजा करने जाना, वही सबसे पहले जो बैठा होगा ना भिखारी, वो वही है। देख लेना, समझ लेना, थोड़ी बहुत बात कर लेना, फिर आगे क्या देखेंगे आगे कैसे बात करनी है, शुरुआत तो करो। तो बोली हाँ ठीक है ठीक है, मैं आऊँगी। तो उसे घर में बात कर ली, पापा समझा जाए कि मैं पूजा करने जा रही हूँ। पापा भी खुश है कि पूजा करने जा रही है। पापा लोग तो इसी चक्कर में रहते हैं कि बेटी पूजा करने जा रही है, तो उन्हें नहीं पता होता कि मंदिर भी क्या भ्रष्ट स्थान हो गया है। तो खैर, वसंत पंचमी के दिन सब बैठ गए लाइन से, और पद्मावती है, ये सहेलियाँ साथ में ही हैं, सहेलियाँ साथ में रहती हैं। पद्मावती पूजा कर रही, सहेली दाएँ में देख रही हैं। तो सहेली ने देखा कि बड़े स्मार्ट भिखारी बैठे हैं आज तो। और पद्मावती को बोली, आज तो बड़े स्मार्ट भिखारी बैठे हैं, सबसे पहले तो बड़ा स्मार्ट लग रहा है, बत्तीस गुणों वाला है, वो तो इतना हाई फाई है कि हमारा मतलब हम तो उस लायक नहीं है, बाकियों पे हमारी नजर है, तुम उसको देखो, जो सबसे आगे बैठे तुम उस पर ध्यान देना, बड़ा सोना मुंडा है, बस थोड़ा भिखारी है। पद्मावती को पहले से पता था, उसने कहा अच्छा चलो मैं देखती हूँ, मुझे पूजा करने दो ठीक से। तो पूजा वूजा की शिव जी से कहा कि थोड़ा देखिएगा। उसके बाद वो चली, पीछे पीछे सखियां, वहां भिखारी लाइन से बैठे हुए थे सीढ़ियों पे। सबसे पहले वाले भिखारी को देख के समझ गई कि बहुत सुंदर, बहुत सजीला राजकुमार या राजा है हुसैन। उसके पास गई, भीख देने के लिए हाथ यूँ किया, भिखारी ने चेहरा ऊपर किया और जैसे ही उसको देखा लौट गया नीचे, बेहोश हो गया। अब बेचारी क्या करे, कितना ऑकवर्ड लगता है ना, देखिए क्या करे बेचारी। तो फिर उसने उसकी हथेली पे लिख दिया कि तुम डिजर्व नहीं करते मुझे, अब तुम्हें प्राणों की बाजी लगानी होगी, आदि आदि कुछ कुछ ऐसा लिखा। ये सब पिछली बार वहाँ बेहोश हुए थे, इस बार यहाँ हुए हैं, फिर अपने टाइम से होश में आए। बाकी दोस्तों ने कहा कि यार बताओ, भाभी जी आई थी, अब बेहोश हो गए उस समय, <laughs> ये क्या बात हुई। दोस्त तो शुरू ही भाभी से करते हैं ना, परिचय हुआ, सगाई हुई कि नहीं हुई, प्रेम हुआ कि नहीं हुआ, बात हुई कि नहीं हुई, वो तो बेकार की बात है। शुरुआत भाभी जी से होती है, बेशक जानते भी ना एक दूसरे को, लेकिन बात की शुरुआत भाभी से ही होती है, या लड़कियाँ जीजू से बात की शुरुआत करती हैं।
तो अब इसको बड़ा दुख हो रहा है कि अब मैं क्या करूँ, भाई मैं मर जाऊँगा, ये क्या हो गया। तो उसने आत्मदाह कार्यक्रम शुरू किया अपना। और जब जलने लगा तो हनुमान जी थोड़ा चंचल हुए। हनुमान जी को लगा ठीक नहीं हो रहा है। हनुमान जी शिव जी के पास गया कि शिव जी आपका भक्त है, थोड़ा संभालो। शिव जी बोले, यार ठीक नहीं लगता है मुझे ये आदमी। पार्वती बोली, ऐसे मत कीजिए, देखिए अजी, देखिए ये आपका आपका भक्त है, तो अगर पत्नी कह रही है कि देखिए तो पति की हिम्मत है कि ना देखे उसके बाद। फिर शिव पार्वती साक्षात उपस्थित हुए। पार्वती ने कहा पहले मैं इसका एग्जाम ले लेती हूँ। एक दो सवाल पूछे, उसमें क्वालिफाई कर गया वो। जब फिर पार्वती जी ने कहा कि ठीक लग रहा है, मतलब इसका क्वालिफाई हो गया प्रीलिम्स, तो आप थोड़ा इसमें ध्यान दीजिए। तो फिर शिव ने कहा देखो ऐसा है, ये नाटक मत करो जलने वलने वाला। पद्मावती खुदा है, उसकी प्राप्ति ऐसे नहीं होती है। ये किताब पढ़ो सिद्धि गुटका, इस किताब में विधि बताई गई है। और उसका जो गढ़ है ना, वो गढ़ में रहती है सातवें माले पे, वो ब्रह्म है, खुदा है। उस तक पहुँचने के लिए उस गढ़ में आपको रास्ता नजर ही नहीं आएगा। उसमें एक रास्ता है जो नीचे से सीधे ऊपर जाता है लिफ्ट की तरह से, समझ रहे, कुंडलिनी वाला रास्ता। उस रास्ते पर ऐसे ऐसे चढ़ोगे तब जाके वहाँ तक पहुँच पाओगे, इसके अलावा कोई रास्ता वहाँ जाने का नहीं है। वो बोला मैं समझ गया शिव जी, अब मैं इसी रास्ते का प्रयोग करूँगा। बोले ध्यान से, पेशेंस रखना, धैर्य रखना, परसेवरेंस रखना, ठीक से अभ्यास करना, तब जाके वहाँ पहुँच पाओगे, वरना आसान नहीं है। उससे कहा ठीक है मैं ध्यान रखूँगा। शिव जी चले गए, हनुमान जी चले गए। अब ये इतना मतलब बेसब्री का शिकार आदमी, सोलह हजार लोग साथ में थे, बोले क्या करना भैया, क्या करना है? बोला गढ़ को घेर लो। सोलह हजार भिखारियों ने गढ़ को घेर लिया। योगी के भेष में भिखारियों ने <laughs> गढ़ को घेर लिया। मंत्री समझ नहीं पा रहे हो क्या रहा है। सूचना पहुँची सुरक्षा की टीम की तरफ से कि सर कुछ भिखारियों ने महल को घेर लिया है। राजा समझ नहीं पाया, राजा ने कहा भिखारी ने क्यों घेर लिया महल को, पता करो। तो वहाँ के एक दो सैनिक वैनिक आए, उन्होंने कहा कौन तुम्हारा हेड भिखारी कौन है भाई? तो रत्नसेन सामने है कि ये हेड है। बोले क्या चाहते हो? बोले पद्मावती रूपी भिक्षा चाहते हैं। सैनिक बोले इतना पड़ेगा ना तुझे, राजा को पता लगेगा ना जान से मार देगा। कह रहे कह दो राजा से, मरने से नहीं डरते हम। ठीक है कह देते। तो राजा को सूचना मिली कि पद्मावती रूपी भिक्षा चाहते हैं। राजा के मुँह से मरवा दो कमबख्तों को। फिर मंत्री बोले नहीं सर ठीक नहीं रहेगा। मंत्री ने मंत्रणा दी कि मरवाइए मत इनको, पहले थोड़ा एक कोशिश करते हैं कि ठीक से मामला सेटल हो जाए। तो समझाने का प्रयास किया, तब तक तो उनमें से कुछ ने दरवाजा खोल दिया गढ़ का, अंदर घुस गए गढ़ के।
अब राजा को अब राजा को बड़ा गुस्सा आया। सबको गिरफ़्तार कर लो। सबको गिरफ़्तार किया गया। सबको हाथ हाथ बाँध के खड़ा कर दिया। सबसे आगे रत्नसेन, पीछे सोलह हज़ार युवक। वो सोच भी रहे हैं कि क्या सोच के आए थे, क्या हो रहा है हमारे साथ, लेकिन मान दिया। फिर राजा का आमना सामना वो राजा ने कहा कि इन सबको सूली पे टांगो कम वक्तों को। पहले तो हम सोच रहे थे कि माफ़ कर देंगे, पर जो हरकतें कर रहे हैं, इनको सूली पे टांगो। रत्नसेन ने तुरंत हीरामन के माध्यम से संदेश भेजा पद्मावती को कि बहुत स्ट्रगलिंग फ़ेज़ चल रहा लाइफ का। पद्मावती ने जवाब भेजा तुरंत उसके माध्यम से, मरे तो मरो, जियो एक साथ तुम मर रहे हो तो मैं भी मर जाऊँगी, जिएँगे तो साथ जिएँगे। ये सुनते ही, ये सुजान ने नहीं बोला घनानंद को, दिक्कत ये है। घनानंद भी इसी उम्मीद में थी कि वही बोलेगी, उसने नहीं बोला था लेकिन। याद है कौन है घनानंद? याद है। तो रत्नसेन ने वो पढ़ा और मंसूर की तरह प्रसन्न हो गया। मंसूर की दाल नहीं। मंसूर वो व्यक्ति है, मंसूर एक सूफी था जिसको मार दिया गया था कि किंतु जब उसको मार रहे थे ना, वो हंस रहा था। उन्होंने हंस कर तुमको मारे अरे खुदा से एक होना चाहता हूँ, तुम मुझे खुदा से एक कर रहे हो। मारो, जल्दी मारो। और लोग परेशान है कि मारे के नाम है, समझ नहीं आ रहा। हम तो मारने की डरेगा, ये तो कह रहा जल्दी मारो। तो मंसूर जिस तरह से प्रसन्न था ना, वैसे ही रत्नसेन प्रसन्न था। सूली के लिए उसको लेके जा रहे हैं हाथ बाँध के। वो मुस्कुरा रहा है एकदम सूली पे टंगने के लिए। उधर पद्मावती ने पता कर लिया, पद्मावती भी तैयारी करेगी, मैं ही मरूँगी साथ साथ मरेंगे। फिर हनुमान जी ने देखा कि ठीक नहीं चल रहा है। शिव जी ने भी देखा कि इस कमबख्त को भी समझा के आया था कि सिस्टम से चलना थोड़ा तरीका है। यूपीएससी पास करना है, प्रीलिम्स निकालो, मेंस निकालो, यूपीएससी घेर लिया, उससे उससे थोड़ा ये होता है। एक सिस्टम है ना भाई, सिस्टम से चलोगे तब मिलेगा ये। तो फिर पार्वती ने कहा कि देखो, है तो आपका भक्ति ना, ध्यान तो देना चाहिए ना आपको। बोले, जी, हे भगवान, जाता हूँ। फिर शिव जी आए, रूप बदल गए, राजा के पास गए। कौन से राजा के पास गए? गंधर्व सेन के पास। उससे क्या देखो राजा जी ऐसा है, इसको फांसी मत टांगो। राजा ने पूछा, तू कौन है पहले ये बता। तो बोले, मैं बता दूँगा तो मुश्किल हो जाएगा, आप मेरी बात समझो, ये आदमी बहुत सही है, ये चित्तौड़ का राजा है और हीरामन तोता इसको लेके आया है। राजा ने कहा, मुझे भरोसा नहीं हो रहा। बोले, आप हीरामन को बुलवा लो ना। बोले, हीरामन तो चला गया। बोले, वापस आ गया है, सारे प्रपंच के मूल में वही है।
और फिर हीरामन को बुलाया गया। हीरामन आया, राजा ने पूछा, सही सी बता तोते क्या मामला है? हीरामन ने कहा, आप मुझे कुछ कहना मत, लेकिन बात सही है कि चित्तौड़ का राजा मैं ही लाया हूँ। ईमानदारी से कह रहा हूँ, ऐसा मिलेगा नहीं आपको दामाद। मान जाइए, बेस्ट दामाद है आपके लिए। तो राजा ने फिर इनसे पूछा, शिव जैसे कि आप कौन है? बोले, मैं शिव जी हूँ, ध्यान रखना। ये बोला, नहीं मानूँगा। शिव जी बोले, युद्ध वुद्ध हो जाएगा, मुश्किल हो जाएगी, पर कर लो युद्ध तुम लोग। ये हीरामन बाद में है, उससे पहले की बात है, पर कर लो युद्ध। बोला, ठीक है। शिव जी ने शंख फूंक दिया। हनुमान जी तैयार थे बाहर। पूरी सेना उतर के आ गई, देव सेना आ गई। देव सेना कहीं कहीं आप सोचे देव सेना आई और आपको तो मैं गीत सुनाऊं, ऐसे वो वाली नहीं, देवों की सेना आ गई, देवताओं की सेना आ गई। इसकी भी सेना उतर गई, हाथी वाथी, हनुमान जी भी आ गए। हनुमान जी बोले, मैं ही जाता हूँ, श्रीलंका में मेरा एक्सपर्टीज भी है, तो मैं एक बार जाता हूँ। हाथी आए इसकी सेना के, हनुमान जी ने क्या किया, पूंछ लंबी की तीन तीन हाथी बांधे एक ही पूंछ में, तीनों को फेंका समुद्र में। तीन तीन हाथी एक बार समुद्र में फेंकने शुरू कर दिए। तब गंधर्व सेन को लगा कि मामूली सेना नहीं है, हमने बहुत सेनाएँ देखी पर ऐसी सेना नहीं देखी कि पूंछ से हाथी फेंक दिया। फिर बोला भाई कौन हो तुम लोग? तब शिव जी ने कहा कि मैं शिव जी हूँ, ये हमारी सेना है। पहले ही कह रहा था मत पंगा मोल लो, उसे तो पहले बता देना था मैं क्यों ये सब करता है, तो चलो कैंसिल करते हैं इसको। युद्ध कैंसिल हुआ। फिर शिव जी ने कहा देखो ये चित्तौड़ का राजकुमार है। फिर हीरामन को बुलाया गया, उसने गवाही दी। तब राजा ने कहा ठीक है, युद्ध कैंसिल, शादी की तैयारी शुरू करो। अब शादी होगी पद्मावती और रत्नसेन के, हमें दामाद मिल गया है। रत्नसेन के हाथ खोल दिए गए, रत्नसेन आया, उसने प्रणाम प्रणाम किया। रत्नसेन ने कहा एक गुजारिश और है। बोले आप तो मेरे दामाद हैं, आप जो कहें। बोले मेरे सोलह हजार बेरोजगार लोग साथ में हैं, तो सोलह हजार बहुएँ और मिल जाती चित्तौड़ को तो अच्छा रहता। बोले हाँ हाँ यहाँ तो फैक्ट्री को दिक्कत ही नहीं है, आपको क्या परेशानी है। तो सोलह हजार पद्मिनी स्त्रियाँ मिल जाएगी, इसमें कोई दिक्कत है ही नहीं। तो सबकी शादी हुई धूमधाम से। उसके बाद षट ऋतु वर्णन है, एक साल तक सब अपनी पत्नी के साथ हैं, छह ऋतुओं का वर्णन है। इन कमबख्तों को याद भी नहीं कि चित्तौड़ से आए ये लोग, ये अपने ससुराल में ऐसा रमे हुए हैं, इनको लग रहा है कि वही जगह एकदम ठीक है। ये कहानी का पहला हिस्सा हो गया है, दूसरा हिस्सा कल करेंगे, ठीक है? ओके। तो जब सोलह हजार एक विवाह कार्यक्रम संपन्न हुए, तो उसके बाद ये कमबख्त सारे के सारे भूल गए कि कहाँ से आए हैं, क्यों आए हैं। एक साल तक ये षट ऋतु वर्णन है कि छह की छह ऋतुओं में वो अपनी अपनी पत्नी के साथ वहाँ संयुक्त सुख में है। और श्रीलंका में भी खुश है, बेटी वही है, दामाद जी आए हुए हैं, सोलह हज़ार और दामाद आए हुए हैं, सब बेटियाँ वही हैं। इसके बाद कहानी पहुँचती है चित्तौड़ की तरफ़। चित्तौड़ में रत्नसेन जब से गया तब से नागमती परेशान है। नागमती समझ रहे कौन है? कौन है नागमती? उसकी प्रमुख पत्नी उस समय, सबसे प्रमुख पत्नी जो थी पद्मावती के आने से पहले। तो मज़े की बात है कि जब वो जा रहा था, नागमती बहुत फूट फूट के रोई थी, ए जी मत जाओ, ए जी मत जाओ, लेकिन ए जी को तो खुदा के प्रेम की अलग जग गई थी, कैसे रुकते? माँ ने काफ़ी रोका था, पर उसने माँ को भी समझा दिया कि आपका टाइम पूरा हो गया, अब ज़्यादा मत बोलो, जाने दो मुझे। इधर नागमती विरह में है, और नागमती के विरह को लेकर शुक्ल जी और ज़्यादा विरह में आ जाते हैं। नागमती का विरह इतना अच्छा उनको लगता है। इतने विरह में, इतने विरह में है कि उसके मुँह से हमेशा एक खास आवाज़ निकलती रहती है। कौन सी आवाज़? पी पी की आवाज़ निकलती है। यही लिखा हुआ है, क्या करे कहानी में? पी पी की आवाज़ निकलती रहती है। मगर बीमार जैसी हो गई है, लगातार बीमार जैसी है। और वो इस प्रोसेस में पूरा भूल गई कि वो एक बहुत बड़ी रानी है, पटरानी है। एकदम आम कोई स्त्री विरह में किस दशा में होगी, वैसा उसका विरह है। बारह मासा वर्णन है विरह का। हर महीने में इस महीने क्या स्थिति है, उस महीने में क्या हुआ, मतलब उस महीने की पर्यावरणीय दशाओं के साथ विरह कैसे बढ़ा, कैसे कठिन हुआ, इस तरह का विरह है। और उसमें जो बात शुक्ल जी आपसे कहेंगे, ये प्रश्न ही आने वाला यूपीएससी में आता है बार बार कि उसके विरह में मूल उद्देश्य काम चेतना है या गार्हस्थिक भाव है। गार्हस्थिक भाव कि मेरा पति मेरे घर में हो, ये वाला भाव ज़्यादा है, बजाय इसके कि उसमें कोई यौन चेतना या काम चेतना वाला भाव हो। इसी बात से शुक्ल जी थोड़ा सा ज़्यादा प्रभावित है इस बात से। तो वो बेचारी दग्ध है, हर जगह घूमती है, विरह का ताप इतना ज़्यादा है कि पक्षी जल के राख हो जाते हैं। और एक दिन एक पक्षी ने सुरक्षित दूरी बना के उसको डांटते हुए कहा कि क्या ड्रामा है भाई, क्यों ऐसे करती हो तुम? फिरी फिरी रो को नहीं डोला, आधी रात विहंगम बोला, तू फिरी फिरी दाहे सब पाखी, के ही दुख रहनी न लावसी आखी। क्या बात है, क्यों घूमती रहती है ऐसे, क्यों जलाती रहती है, हमारे परिवार के परिवार भस्म हो चुके हैं, क्यों ऐसा करती हो, क्या दुख है जो रात को सोती नहीं हूँ। तब नागमती को लगा चलो पहली बार एक साल में किसी ने तो मुझसे पूछा कि मुझे क्या दुख है।
फिर उसने बताना शुरू किया कि देख पक्षी, मेरे पिया चले गए हैं श्रीलंका और गए हैं इसलिए कि मेरी सौत को लाने गए हैं। मैं इस बात से बहुत परेशान हूँ। काश कोई मेरा मैसेज वहाँ तक पहुँचा पाता। अब व्हाट्सएप के जमाने में ना वो आग नहीं है, वो दर्द नहीं है। आदमी पहुँचता नहीं, उससे पहले मैसेज पहुँच जाता है वहाँ पर। तो अब वो दर्द कहा, तड़प कहा, समझ पा रहे हो उस तड़प का मतलब कि कोई बहुत दूर है और आप मैसेज भेजना चाहें, मैसेज पहुँच ना पाए। ये आपके जमाने में ना ये वाला भाव समझ में नहीं आएगा, क्योंकि वो भाव अब खत्म हो गया दुनिया से। अब संदेश काव्य इसलिए रचे गए ना, व्हाट्सएप आने के बाद संदेश काव्य खत्म, अब कहेगा संदेश काव्य, तो सीधा मामला है। तो उसके बाद पक्षी पसीज गया, उसने कहा तुम चिंता मत करो नागमती जी, मैं आपकी सहायता करूँगा, मुझे बताओ क्या संदेश देना है। फिर संवाद चला नागमती और पक्षी के बीच में। नागमती ने पक्षी को सारा बताया कि ये बोलना, ये बोलना, ये बोलना, ये बोलना, और फिर ये भी बोलना, पियू सो कहे संदेशड़ा हे भौरा हे काग, सौधनी विरहे जरी मोई तेहिक धुआँ हमें लाग। कह देना कि तुम्हारी पत्नी जल के मर गई है, उसका धुआँ हमें लग गया है। पक्षी भी ऐसे ही था, नागमती भी, मतलब दोनों ने मैथ्स नहीं पढ़ा हुआ था, रीजनिंग में कमजोर थे दोनों। क्योंकि अगर सच में ये बोल देता पक्षी तो रत्नसेन क्या बोलता कि अच्छा मरी गई है तो फिर वापस क्यों जाऊँगा अब मैं, ऐसे बोलते हैं कोई। भाई ये बोल रहे हैं कि जिंदा है, परेशान है, लेकिन हाँ ऊहा के सेंस में ऐसे कुछ कथन कहे गए। और बोले कि पत्नी, मतलब नागमती ने कहा उनको बोलना कि मुझे भोग की इच्छा नहीं है, बस मैं चाहती हूँ कि मेरे आमने सामने रहें। मोही भोग सो काज ना बारी, सोह दृष्टि के चाहन चारी, सिर्फ उनकी नजर के सामने रहना चाहती हूँ, मुझे भोग से कोई ऐसा लेश मात्र भी इच्छा नहीं है। ये सब बताया। देखिए प्रेम में सबसे बुरी स्थिति क्या होती है, जो दिव्या की हुई थी। दिव्या कौन से उपन्यास में थी बताइए? कितना बढ़िया क्वेश्चन था, आंसर क्वेश्चन नहीं छिपा हुआ था। तो दिव्या, जो कि दिव्या उपन्यास में ही थी, आपको ध्यान होगा कि उसमें दो रेफरेंसेस बड़े अच्छे हैं। पहला, आचार्य रुद्रधीर ने पहली पत्नी के होते हुए भी दिव्या के प्रति अपने अनुराग की प्रस्तुति की थी, किंतु दिव्या को यह विषय रुचिकर महसूस नहीं होता था क्योंकि उनकी पहले से एक पत्नी थी। भाई किसी की पहले से पत्नी है तो कोई दूसरी पत्नी क्यों बनना चाहेगा, या दूसरा पति ही क्यों बनना चाहेगा, चाहे पति हो चाहे पत्नी हो, कोई भी सेकंड क्यों होना चाहेगा। ठीक, अब ब्रेकअप के बाद ठीक है, तब तो ये कहेंगे कि अब फ्रेश रिलेशनशिप है तब ठीक है, लेकिन किसी एक संबंध की उपस्थिति में सेकंड व्यक्ति बनना कोई क्यों चाहेगा। लेकिन वही दिव्या जब पृथ्वीसेन से प्रेम करने लगी, पृथ्वीसेन युद्ध में चला गया, लौट के आई, गर्भवती हो गई, तो उसके मन में क्या आ रहा है, काश मैं सीरो की सब पत्नी बनने को तैयार हूँ।
बस मुझे स्वीकार कर ले। ये सबसे बुरी स्थिति वही है ना कि जब कोई प्रेम में इतना कमज़ोर हो जाए कि चलो ठीक है, मैं सेकंड वाइफ बनने को तैयार हूँ, बस मुझे कोई बाहर ना निकाले। ठीक यही स्थिति नागमती की है। नागमती ने पक्षी को अंत में कह दिया कि देखो बार्गेनिंग कहीं और ना बने तो ये भी कर सकते हो। और बताया, पद्मावती को संबोधित करके कहा कि पद्मावती जी, तुमने मेरे पति को छीन लिया, कोई बात नहीं, छीन लो। पर कम से कम मुझे भी तो उसके पास रहने दो। तुम रहो उसके पास, तुम उसकी प्रमुख पत्नी बन के रहो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मुझे कम से कम इतना हक तो रहे कि मैं अपने पति के आसपास रह सकूँ। अब ये सब वाक्य पढ़ के शुक्ल जी के दिल पर क्या हुआ होगा, आप सब छुरियाँ चल गई होंगी कि एक विदेशी महिला, देखो श्रीलंका का हाथ है इसमें, एक विदेशी महिला की वजह से स्वदेशी महिला परेशान है, तो शुक्ल जी को बड़ा खराब लग रहा था। बहरहाल, और अंत में यह भी कहा कि देखो अगर कुछ ना हो, आपने वो सुना पुष्प की अभिलाषा, मुझे तोड़ लेना वनमाली, उस पथ पर देना तुम फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ जाए वीर ने। कुछ कुछ वैसा भाव नागमती के मन में भी है। और वो कह रही है कि देखो मुझे जला देना, राख कर देना, और मेरी राख को उस रास्ते पर बिछा देना जहाँ से मेरे पति आने वाले हैं, ताकि उनके पैर में कांटा ना चुभ जाए। देखिए, मकुते ही मार्ग उरी पर है, कंत धरे जहाँ पाँव, जहाँ मेरे पति के पैर पड़ेंगे वहाँ मेरी राख को बिछा देना। यह तन जा रहा हूँ छारक है, कहो कि पवन उड़ाओ, इस तन को जला के राख को कहूँगी कि हे पवन उड़ाओ। मकुते ही मार्ग उड़ी पर है, और उसको उड़ाकर उस मार्ग पर बिछा दो, कंत धरे जह पाऊँ, जहाँ मेरे पति पैर रखने वाले हैं। अब ये सब सुन के कोई ट्रेडिशनल आदमी जो होता है ना, एंटीने वाला, बड़ा इमोशनल हो जाता है। उसका कहता पत्नी हो तो ऐसी हो। पत्नी कोई मीनाक्षी सिंह होती है, मीनाक्षी देवी तो, तो पत्नी है, पत्नी हो तो ऐसी हो, मिसेस खन्ना हो। कुछ कुछ मिसेस खन्ना वाला भाव नागवती में आपको दिखेगा। फिर वो पक्षी उड़ के गया है श्रीलंका। अब श्रीलंका में रत्नसेन जी एक पेड़ के नीचे बैठे हुए हैं पद्मावती के साथ, वहाँ बातें चल रही हैं, तितली को देख रहे हैं, गोरैया को देख रहे हैं, वही सब चल रहा है। पक्षी ने ऊपर जाके पोजीशन ले ली है पेड़ के ऊपर, और जैसे ही रत्नसेन अकेला हुआ, ऊपर से पक्षी ने कहा, अरे कमबख्त आदमी, तू चित्तौड़ से आया, वहाँ तेरी पत्नी बेचारी लगातार परेशान है। अच्छा, नागमती ने यह भी कहा, उनको यह भी कहना कि अकेली मैं परेशान नहीं, उनकी माँ भी परेशान है। माँ कह रही है कि मुझे लगा जब मैं बूढ़ी हो जाऊँगी मेरा बेटा श्रवण कुमार की भूमिका निभाएगा, ये कोई और ही कुमार निकला, चला ही गया यहाँ से। तो माँ की भी याद दिलाना, खाली मेरी याद से हो सकता ना लौट के, माँ की याद से शायद आ भी जाएगा वापस, तो दोनों बातें बताना।
तो पक्षी ने जैसे ही देखा रत्नसेन अकेला, ऊपर से ज्ञान देना शुरू किया और फिर डांटा कस के किया, शर्म नहीं थी तुम्हें? अजीब आदमी हो। एक साल एक साल तो यहाँ हो, आने में छह महीने लग गए थे और तुम्हें कोई फ़िक्र ही नहीं है वहाँ की। तब रत्नसेन को ध्यान आया, अरे यार, भूल ही गया था। वहाँ भी तो मेरा साम्राज्य है, एक पत्नी वहाँ भी तो है अच्छा माँ भी तो है। अब उसको लग रहा जाना चाहिए जाना चाहिए। पद्मावती लौट के आई। अभी तक सब सब ये कह रहा है, मेरा मन विचलित हो रहा है, मेरा मन कर रहा है कि मैं वापस भारत लौटूं। उसने कहा, क्या हो गया? सब ठीक? बुखार बुखार तो नहीं, सब ठीक है, अभी तो ठीक ही था। उसने कहा, नहीं, तुम नहीं समझ पाओगी। वो अपने पापा के पास ले गई कि यही ठीक करेंगे, पहले भी उन्होंने ठीक किया था इसको तो शायद ये ठीक कर पाए। ससुर राजा हो और दामाद आईएएस हो तो दामाद दबाव में रहता ही है, सीधी सी बात। तो ससुर ने बहुत समझाया, अरे कहाँ जाओगे? यहाँ तुम एकदम रात की ठाट बाट है, ये है, वो है। उसने कहा, वहाँ मैं नौकर था क्या किसी का? वहाँ भी राजा ही था मैं। मज़ाक समझते हो मुझे, चित्तौड़ का राजा था मैं। तो ससुर ने कहा, क्यों जाना चाहते हो? इसको लगा कि कैसे समझाऊं इसे। बोला, आपको तो पता ही है आजकल भाई कैसे होते हैं। मेरा भाई मेरी सत्ता को हड़पने का प्रयास कर रहा है। मुझे ये सूचना प्राप्त हुई है। एक राजा का दर्द दूसरा राजा ही समझ सकता है। तो राजा ने कहा, हाँ भाई, यहाँ भी ऐसे होते हैं। आप जाइए दामाद जी, आप जाइए, सत्ता संभालिए, ज़रूर जाइए। और इसका मतलब भाई है ही नहीं। इतना मक्कार आदमी है, इतना झूठा आदमी है कि ये झूठ बोल के सिर्फ़ इसलिए कि राजा को ऐसा समझा दूँगा, बात समझ में आ जाएगी, चला जाता हूँ। और उसके बाद ये हुआ कि राजा जी ने कहा, मेरी बेटी और दामाद जा रहे हैं और सोलह हज़ार बेटी और दामाद साथ में जा रहे हैं मतलब बत्तीस हज़ार लोग हो गए हैं। तो उन सब के लिए बड़े बड़े जहाज़, वो सब व्यवस्थाएँ हुई, सबको सी ऑफ़ करने गए, सी बीच तक, समुद्र तक, जहाँ से वो जहाज़ में सवार होंगे। खूब सारे गिफ्ट दिए जो आमतौर पर भारत में ससुर लोग दामाद को दिया करते हैं। बहुत महँगे महँगे दुनिया भर के गिफ्ट इकट्ठे कर दिए कि ये आप लेके जाइए, ये आप ले। रत्नसेन का दिमाग फिर गया। मन में ये भाव आ ही गया होगा उसके कि अगर ऐसा होता है तो कितनी शादियाँ कर लूँ मैं, हर शादी में ऐसे गिफ्ट मिल जाए। जैसे बेटे तो कईयों के मरे हैं, पर ऐसा सुख कई लोगों के मन में एक काश उनका बेटा ही मर जाता। <laughs> तो वैसा वैसा भाव बिसु है ना। तो जैसे ही सारे उपहार लेके चढ़े शिप के पास, समुद्र का मन ललचा गया।
समुद्र एक भिक्षुक का भेष धर के आया और उसे रत्नसेन से कहा, महाराज, हमें भी कुछ दीजिए, भिक्षाम देही। रत्नसेन को नए नए गिफ्ट मिले थे अभी तो ठीक से खोल भी नहीं पाया था गिफ्ट वगैरह। उसके लिए बताओ यार, अभी कार्यक्रम शुरू नहीं हुआ, भिखारी पहले ही आ गए। उससे हड़का कर भागा से हमें भी दो, चलो चलो चलो। समुद्र ने कहा अच्छा अब दिखाता हूँ, आओ। आओगे तो समुद्र में ही, हमारे इलाके में तो आओगे। आओ हमारी हवेली में आओ, तब बताएँगे आपको। <laughs> उसके बाद ये सब लोग अपने अपने जहाज़ पे सवार हुए, नौका पे सवार हुए, चले जब समुद्र के बीच में आ गए, समुद्र ने कहा, अब दिखाता हूँ। थोड़ा ऐसा घुमा दिया समुद्र ने, ज्वार भाटा टाइप का ले आया अंदर, और सारे के सारे शिप जो ऐसे चले, सारे उल्टे हो गए। सब लोग डूब गए, बत्तीस हज़ार दो लोग डूब गए, सारा सामान डूब गया। और जब डूबे तो पद्मावती भी डूब गई। अब अजीब से ना, पद्मावती ब्रह्म है, ब्रह्म पानी में डूब गया, जबकि पानी बनाया ब्रह्म नहीं है। तो अजीब से तो लग रहा है। खुदा ने जो जगत बनाया, उसमें पानी बनाया और खुदा उस जगत के पानी में डूब गया। तो <laughs> अजीब सा लग रहा है। हालाँकि इसका तर्क भी है, मनुष्य ने हवाई जहाज़ बनाया, उसमें बैठा, वो क्रैश हो गया, मनुष्य मर गया। मतलब <laughs> रीजनिंग तो वहाँ भी हो ही सकती है, ऐसा थोड़ा कि नहीं हो सकती है। इतने में क्या हुआ कि समुद्र की बेटी लक्ष्मी वहीं पर जल क्रीड़ा कर रही थी। एकदम लोटपोट टाइप की कहानी है। और लक्ष्मी ने देखा पद्मावती डूब रही है। पद्मावती इतनी सुंदर है, उसको देख के बड़ा अच्छा लगा कि इतनी सुंदर सी लड़की है। उसने पद्मावती को बचाया, उसको होश में लाई। जैसी पद्मावती होश में, पद्मावती बोली, मेरे पति कहाँ है? लक्ष्मी बोली, अरे पहले बात तो करो, मैं कौन हूँ, तुम कौन हो? वो नहीं, मेरे पति क्या मैं मरना चाहती हूँ, मेरे पति के बिना मैं जी नहीं सकती हूँ। उसने कहा अच्छा रुको तो सही, बताओ तो सही। उसने बताया कि देखो, मैं समुद्र की बेटी हूँ। अच्छा अच्छा पापा ने ही ऐसा किया हुआ इसका मतलब है। जहाज़ पापा नहीं डुबोए होंगे। पद्मावती बोली, मैं हाथ जोड़ती हूँ, मेरे पति को बचा लो, और हो सके तो बाकी जो एक्स्ट्रा है उनको ही बचा लो, जो सोलह हज़ार सोलह हज़ार उनको ही बचा लो, सबको ही बचा लो। लक्ष्मी बोली अच्छा मैं ट्राई करती पापा से बात करती हूँ। बेटी और बाप के बीच में बात थोड़ा ना होती है। बाप तो बेचारा बेचारा होता है बेटी के सामने। जहाँ बेटी ने दो मोटे मोटे आँसू निकाले आँख से, माँ समझ रही होती, माँ को पता है कि ये मक्कार है, इसके आँसू, इसे मत जाना, इन आँसू मक्कारी छिपी है, ये आँसू एकदम घड़ियाली आँसू, इसे मत जाना। पर बाप बेचारा बाप का दिल लेके आया होता है ना, वो बेचारा घायल हो जाता है। तो बेटी की पापा के पास, पापा आपने ये क्या कर दिया? पापा बोले देखो अपने काम रखो, ये मेरा डिपार्टमेंट है, बीच में मत आओ, प्रोफेशन प्रोफेशन है, फैमिली फैमिली है, तुम दूर रहो। फिर बेटी ने कहा पापा ऐसे कैसे।
और दो आँसू निकाल दी। फिर बाप कह रहा अच्छा बताओ बेटा क्या करना है? फिर उसे कहा, देखो पापा, इसके पति को, ये मेरी बेस्ट फ्रेंड बन गई है, इसके पति को आप बचाओ। और इसके साथ सोलह हज़ार लड़के आए थे, सोलह हज़ार इससे सहेलियाँ थी, उन सबको बचाना है, बत्तीस हज़ार को सामान भी देना इनका वापस। <laughs> समुद्र बोला बताओ यार, सब बिगड़ गया बिना बात के, बेटी के चक्कर में। देखिए, फिर समुद्र ने उन सबको ज़िंदा किया वापस, मतलब मरे नहीं थे, बेहोश हो गए उस समय, सबको ज़िंदा किया, शिप सीधे किए, पानी के ऊपर चढ़ाए उसके बाद फिर वो सब जहाज़ पे बैठे, उन सब का सारा सामान जो था समुद्र ने हड़प लिया था, वो सारा सामान वापस करवाया बेटी ने। फिर बेटी बोली कि पापा ये बताओ, मेरी सहेली है, ये आपकी बेटी हुई ना? बोला हाँ। तो कुछ दोगे नहीं इसको? <laughs> ऊपर से समुद्र से पाँच गिफ्ट और दिलवा दिए। समुद्र बोला बड़ा नुकसान हो गया आज तो इस बेटी के चक्कर में। बेटी बहुत नुकसान का सौदा है, ऐसा है क्या सच में? बाप को बड़ा तबाह की रहती है, है ना? बाप बेटी का सबसे बड़ा वो क्या है, शिकार है, सबसे बड़ा शिकार है। माँ तो कंट्रोल में नहीं आती, क्योंकि माँ वो सब देख चुकी है पहले ही, उस दौर से गुजरी है, वो सब उसने किया है अपने पापा के साथ, तो उसको आइडिया रहता है। आज लड़कों को लग रहा है जैसे कोई मलहम लगा रहा हो, क्योंकि इतने इतने घाव इनको मिल चुके हैं ना तो, तो कोई ठंडा लेप लगा रहा हो, है ना, ऐसी फीलिंग। खैर वो सारा सामान अपना वापस, सारे लोग जिंदा, ऊपर से पाँच गिफ्ट और समुद्र की तरफ से यूनिक, बहुत यूनिक गिफ्ट थे, वो सब लेके ये सब चले, चित्तौड़ पहुँचे। मतलब पहले तो पहुँचे दक्षिण भारत, वहाँ से चलते हुए चित्तौड़ पहुँचे। चित्तौड़ पहुँचे तो रत्नसेन को ध्यान है कि नागमती है, उतना आराम से तो एक्सेप्ट नहीं करने वाली, ठीक ठाक सुपाई करेगी मेरी भी और इसकी भी, पद्मावती की भी। तो इतना चालाक है कि मुख्य दरवाजे से नहीं घुसा, साइड के दरवाजे से अंदर घुसा गढ़ के अंदर, ताकि सबके सामने कोई सीन ना बने, दृश्य ना बन जाए। चला गया। फिर थोड़ा तनाव हुआ, नागमती पद्मावती में झगड़ा हुआ। नागमती ने खूब सुनाया उसको कि तू कैसी औरत है, एक औरत के पति को खा गई, तू ये है, तू वो है। रत्नसेन को पता चला दोनों पतियों में झगड़ा हो रहा है। रत्नसेन दोनों से मिलने गया, पता नहीं ऐसा क्या वचन बोला, उसके बाद दोनों साथ साथ प्यार से रहने लगी। जैसे पृथ्वीराज ने संयोगिता और इच्छिनी को पता नहीं क्या बोला था कि तब से दोनों साथ रहने लग गई थी। दरवाजा बंद करके ये बोला होगा कि देखो ऐसा है, अगर एक बार भी झगड़ा किया ना, दोनों को बाहर भगा दूँगा, तीसरी वैकेंसी तैयार खड़ी है, ध्यान रखना। तो <laughs> अपनी हैसियत में रहो, ये भारत है और मध्यकाल चल रहा है, ठीक से रहो, ठीक। तो लेकिन लिखा क्या है, उसने प्रेम से भरे वचन इस प्रकार से कहे कि दोनों पत्नियों का हृदय परिवर्तन हुआ, दोनों को अपनी भूल का एहसास हुआ। <laughs> मजे की बात है, दोनों पत्नियों को अपनी भूल का एहसास हुआ और दोनों अच्छे भाव और अच्छे मन से साथ रहने को तैयार हो गई और इस प्रकार झगड़ा समाप्त हुआ। फिर रत्नसेन दोनों पत्नियों के साथ रहता था और उसके बाद ठीक एक वर्ष के बाद नागमती से नागसेन का जन्म हुआ।
इससे आपको याद रहेगा, मैंने इसलिए ऐसा किया। नागमती से नागसेन। छोटा तो हुआ ना बच्चा तो। याद हो गया ना आप लोगों को? ये सब याद करवाने के लिए। इंटरव्यू में अगर पूछे आपसे तो नागमती चलिए, और पद्मावती यानी कमल, पद्मावती से कमल सेन पैदा हुआ। दो बच्चे हो गए। अब इस बीच में क्या हुआ? अगर आपने पद्मावत फ़िल्म देखी हो, पद्मावत फ़िल्म में अब तक मैंने जो कहानी सुनाई, वो सारी कहानी मुश्किल से पाँच मिनट में आई है। सारी आई भी नहीं है, केवल सिंबॉलिक सेंस में हल्का सा ज़िक्र आया कि श्रीलंका गया, एक तोता आया था, श्रीलंका गया, शादी हुई, लेके आ गया। यहाँ तक की कहानी पद्मावत फ़िल्म में मुश्किल से पाँच मिनट की है। इसके बाद की कहानी पद्मावत फ़िल्म की मुख्य कहानी है, लेकिन उसमें भी इससे थोड़ा थोड़ा अंतर आपको नज़र आएगा। अब हुआ यह कि जब पद्मावती आई, दहेज में बहुत सारा सामान लाई थी, दहेज में एक आदमी भी लेके आई थी, उसका नाम था राघव चेतन। इस फ़िल्म में राघव चेतन को चित्तौड़ का ही व्यक्ति दिखाया गया है, जबकि इस कहानी में राघव चेतन श्रीलंका से आया है। बहुत विद्वान आदमी है, ज्योतिषी आदमी है। अब राघव चेतन भी वहाँ है, विद्वान है, ज्योतिषी पर धूर्त आदमी है। तो सब ठीक चल रहा है, हँसी मज़ाक चल रहा है तो एक दिन बात चल रही थी कि पूर्णिमा कब है? तो सब लोगों ने कहा कि पूर्णिमा आज है। राघव चेतन ने कहा, नहीं, सबने कहा कल है, राघव चेतन ने कहा पूर्णिमा आज है। रत्नसेन ने कहा, ऐसा भाई देखो, अगर पूर्णिमा आज हुई तो तुम सबकी खैर नहीं, और कल हुई तो राघव चेतन तुम्हारी खैर नहीं। अब सब सख्ते में आ गए। पूर्णिमा थी कल ही तो सबको भरोसा था कि बच जाएँगे। राघव चेतन ने क्या किया, अपनी सामुद्रिक विद्या, ज्योतिष विद्या का इस्तेमाल करके एक ऐसा प्रपंच रचा कि उसी दिन पूरा चाँद नज़र आ गया। रत्नसेन देखा पूरा चाँद है, अपने ज्योतिषों को ऐसा कस के डांटा कि इतने कब से पाल रहे हैं तुम लोगों को, इतना नहीं पता रहा तुम लोग पूर्णिमा कब है। सब परेशान किया यार, पूर्णिमा तो कल होनी चाहिए, आज कैसे हो गई? तो उन सबको रत्नसेन ने खूब कस के डांटा और अगले दिन जब देखा फिर से हो गई। तब समझ में आया कि राघव चेतन ने प्रपंच किया था। इस फ़िल्म में दिखाया कि राघव चेतन एक ब्राह्मण है जो रत्नसेन और पद्मावती के कमरे में झांकता है और कुछ हमले करता है। पद्मावत की कहानी में ऐसा संदर्भ नहीं है, वहाँ ये संदर्भ है। अब रत्नसेन ने बुलाया राघव चेतन को, कहा कि भाई तुमने क्यों झूठ बोला पूर्णिमा के बारे में? अब वो क्या जवाब दे? और भरी सभा में उसका अपमान हुआ। अंत में उसने कहा, देखो ऐसा है, तुम ससुराल से आए हो इसलिए मैं कुछ कह नहीं रहा हूँ, यहाँ के होते ना टांग देता, ससुराल से आए हो इतना ही कह रहा हूँ, यहाँ से निकल जाओ, चित्तौड़ में मुँह मत दिखाना अपना।
उसने कहा, ठीक है जी, निकल जाते हैं। पद्मावती को पता है कि वो कितना घटिया आदमी है और वो जाएगा तो शांत नहीं बैठेगा। तो जब राघव चेतन निकला, पद्मावती ने उसको अपने खिड़की के नीचे बुलाया, अपने महल की खिड़की के नीचे बुलाया और समुद्र ने जो पाँच कंगन दिए थे, उसमें से एक कंगन के सेट में दो कंगन थे। उनमें से एक बहुत ही यूनिक किस्म का कंगन था, वो नीचे फेंका उसकी तरफ़, इस भाव से कि देखो, निवेदन कर रही हूँ, कुछ बुरा मत करना हमारा, जो हुआ सो हुआ, छोड़ देना। राघव चेतन ठान चुका था कि छोड़ूँगा नहीं। वो आया था पद्मावती के मायके से, पर उसने पद्मावती को देखा नहीं था। उसने पहली झलक यहाँ देखी और उसको भी अंदाज़ा था कि वो खुदाई सौंदर्य है। उसने कहा, छोड़ूँगा तो रत्नसेन को, चाहे जो हो जाए। सीधा पहुँचा दिल्ली, और दिल्ली का सुल्तान कौन? अलाउद्दीन। खली बली खली बली, वही अलाउद्दीन। तो अलाउद्दीन के पास गया, अलाउद्दीन से मिलने की बहुत उसने कोशिश की, अलाउद्दीन मिलने को तैयार नहीं। अलाउद्दीन क्यों मिलेगा गहरे गहरे से? तो उसने बहुत तरीके अपनाए, कुछ संगीत वंगीत बजाए, तो अंत में अलाउद्दीन को पता लगा कि कोई अच्छा व्यक्ति है ये, तो उसको बुलाया कि आओ भाई बताओ। अलाउद्दीन ने पूछा क्या बात है? उसने कहा मैं आपको पद्मावती के सौंदर्य के बारे में बताना चाहता हूँ। अलाउद्दीन बोला यार देखो, ये सब हम रोज ही करते रहते हैं, हमें इसमें कुछ खास रुचि नहीं है, कुछ क्या बताना चाहते हो, ऐसा क्या है? मेरा वो कह रहे कि मैं तो ऐसा राजा हूँ, इतना लंपट टाइप का आदमी हूँ, जहाँ जाता हूँ वहीं सब करता हूँ, तो उसमें ऐसा क्या यूनिक आप बता दोगे मुझे? उसने कहा सुनोगे ना तब समझ में आएगा। उसने कहा अच्छा सुनाओ, पाँच मिनट का टाइम है, जल्दी सुनाओ, बताओ। तो सुना दिया उसने फिर। और जैसे ही वर्णन समाप्त हुआ, वैसे ही क्या हुआ होगा, अलाउद्दीन बेहोश हो गया। पद्मावती बेहोशी की दवाई है, एनेस्थीसिया है बेसिकली। एक एनेस्थीसिया बनाना चाहिए, उसका नाम पद्मावती हो। जैसी इसके बारे में किसी को बताएँगे वो बेहोश हो जाएगा। तो वो बेहोश हो गया। फिर जब होश में बोला मुझे पद्मावती चाहिए, मुझे पद्मावती। बोले ऐसे थोड़ा ना होता है, रत्नसेन की पत्नी यही नहीं बताया था मैंने आपको, चित्तौड़ के राजा की पत्नी है, मजाक मत समझो। बोला मैं दिल्ली का राजा हूँ, चित्तौड़ के लिए मेरे सामने। बोला है तुम तो लाओ उसको, भड़का दिया उसको ठीक से। तो उसने कहा ठीक है। उसने अपने विश्वस्त सहयोगी सरजा को भेजा कि सरजा चित्तौड़ जाओ, बोलो कि आपकी पत्नी को मंगवाया है, भेज दो। वो तो उसी टाइप के लोग थे, लंपट टाइप के लोग। उनको तो उन राजाओं का लंपटपन तो इसी तरह का है, जाकी कन्या या जाकी बीवी सुंदर देखी तापे जाए धरी तलवार। तो सरजा गया, सरजा ने कहा जी हुजूर दिल्ली से आया हूं, अलाउद्दीन जी ने कहा कि अपनी पत्नी पद्मावती को भेज दीजिए। रत्नसेन राजपूत आदमी, पूंछ के बाल पे पैसा गिरवी रखने वाले लोग हैं।
उसने कहा अच्छा इतनी हिम्मत, कह देना अपने शहनशाह को, सुल्तान को, जो हिम्मत वो कर ले और चित्तौड़ युद्ध करने को तैयार है, आ यहाँ पर। बोला, देख लो जी, हम तो युद्ध करते ही रहते हैं, एक और कर लेंगे, ऐसा क्या है, देख लीजिए। बोला, देख लीजिए, जाओ भाव। तो अलाउद्दीन को खबर मिली, अलाउद्दीन बोला, अब कुछ भी हो जाए, अब तो अलग प्यार की जग गई है मेरे अंदर, अब तो करना ही होगा युद्ध। सेना लेके खुद ही आ गया। वो बेरोजगार आदमी था, कुछ काम तो था नहीं। भाई कल्याणकारी राजा हो तो कुछ काम भी होता है, जब कल्याण करना ही नहीं है, कल्याण इसी सेंस में करना है कि मारो काटो सबको, उसे काम ही क्या है। दिल्ली से चित्तौड़ की ओर निकला है और चित्तौड़ के गढ़ के बाहर आके उसने डेरा जमा लिया अपना। ये सब दृश्य अपने फिल्म में देखे ही हैं। बड़ा सा उसका रथ है, उसमें आराम फरमा रहा है, पीछे पीछे अमीर खुसरो का रथ चल रहा है, जो बीच में आके उसका मनोरंजन करता है कविताएँ सुना सुना के। और वहां पहुंच के उसने फिर एक सूचना भिजवाई कि देख लो भैया, रत्नसेन कह रहे देख लिया, चलो शुरू करो। बारह साल तक युद्ध चला। नायिका युवती से प्रौढ़ा हो गई, नायक युवक से बूढ़ा हो गया, प्रौढ़ शिक्षा केंद्र में जाने लगा नायक। अगर उस समय अलाउद्दीन पच्चीस साल का मान ले जब युद्ध शुरू हुआ तो सैंतीस का तो हो ही गया ना भाई। बारह साल युद्ध चला पर युद्ध का फैसला नहीं हुआ, क्योंकि वो गढ़ ऊपर है, वो अच्छी पोजीशन पे है, तो छोटी सेना भी अगर ऐसी पोजीशन पे है तो उसको हराना मुश्किल हो जाता है। और अंत में जब लगा कि युद्ध जीतना मुश्किल है तो हुआ कि छल कपट का रास्ता निकालते हैं। अलाउद्दीन ने सरजा से कहा कि तुम सूचना भिजवाओ कि हम जाना चाहते हैं, संधि करना चाहते हैं। रत्नसेन ने कहा संधि कर लो, राजपूत लोग हमेशा संधि के लिए तैयार रहते हैं, हम पीछे नहीं हटेंगे, दबेंगे नहीं, झुकेंगे नहीं, लेकिन कोई मोहब्बत से है तो हमें क्या दिक्कत है, आ जाओ। तो सरजा ने कहा कि अलाउद्दीन जी महल में आना चाहते हैं, आपके साथ लंच करना चाहते हैं जाने से पहले। तब से बोला हाँ हाँ क्यों नहीं, आइए ना आइए ना। उसके सामंतों ने, गोरा बादल ने समझाया कि हुजूर ऐसा मत कीजिए, ये आदमी नीच टाइप का है। रत्नसेन कह रहा नहीं यार ऐसे नहीं करते यार, कोई आदमी भले मन से कह रहा तो आने दो उसको। इसी को हेमर्शिया कहा गया है। हेमर्शिया समझ में आता है ना आपको? यही वो हेमर्शिया होता है कि ज्यादा अच्छा होने की वजह से कोई व्यावहारिक भूल कर बैठना। तो अलाउद्दीन जी आए, महल में घूमे फिरे और अच्छा अलाउद्दीन जहां जाए ऐसे ऐसे देखता था, ऐसे ऐसे कि कहीं एक बार दिख तो जाए, इतना सुना है कि एक नजर देख तो लूं कम से कम पद्मावती को भाई।
परंपरागत कहानी में यह है कि दोनों में समझौता हुआ कि अलाउद्दीन आएगा, उसको एक बार पद्मावती को देखने का अवसर दिया जाएगा, फिर वो लौट जाएगा। ये परंपरागत कहानी है, जो लोक प्रचलित कहानी है। पर पद्मावत में जायसी ने अपने नायक रत्न सेन के सम्मान की रक्षा करने के लिए इस कंडीशन को हटा दिया है। ऐसी कोई कंडीशन नहीं है। आया उसके लिए भोज हुआ, तरह तरह के पकवान, पकवानों का भी डिस्क्रिप्शन है कि ये बनाया, ऐसे बनाया, वैसे बनाया, सब कुछ। फिर सब बैठ के पानी खाना खा रहे हैं, अलाउद्दीन को प्यास लगी, उसने कहा पानी पीना चाहता हूँ। रत्नसेन ने पूरा एक छंद पानी की महिमा पे लिख दिया है। पानी जीवन में ना हो तो ये होता है, पानी सब्जी में ना हो तो ये होता है, पानी तो रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सुन, वो पूरा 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 भाव समझा दिया। शुक्ल जी ने कहा कहीं जायसी ना भद्दी परंपरा पे चल पड़ते हैं ज्ञान बघारने की, तो ऐसे जिक्र आए। खैर भोज हुआ, सब हुआ, वो रहा। फिर हुआ कि चलो चेस खेलते हैं, शतरंज खेलते हैं। शतरंज खेल रहे, रत्नसेन का दिमाग लगा हुआ घोड़ा हाथी ऊँट में। अलाउद्दीन घोड़ा हाथी भी देख रहे हैं, ऐसे ऐसे भी देख रहे हैं, ऐसे ऐसे कहीं दिख जाए तो ऐसा क्या करे आदमी बेचारा, जिस उद्देश्य से गया वो तो वैसे देखेगा ना। पद्मावती तीन चार दिन से इसी भाव से कि अलाउद्दीन नाम का दुष्ट अभी महल में है, तो वो अपने घर रूम से बाहर निकलती ही नहीं थी। अब तीन चार दिनों के उकता गई थी, उसको लगा चलो एक बार कम से कम बालकनी में जाके देखूँ तो सही कि क्या क्या चल रहा है महल में, दुर्ग में। वो बालकनी में आई, मतलब बालकनी सामने नहीं, अलाउद्दीन यहाँ बालकनी सामने, बालकनी पीछे की तरफ है, ऐसा नहीं कि सामने है। और अलाउद्दीन ने कुछ तकनीकों का इस्तेमाल किया। सीता जी ने किया था पहली बार। राम सीता की शादी हो रही है, सामने राम बैठे हैं, राम इतने क्यूट दिखते हैं, इतने सुंदर हैं, इतने प्यारे हैं कि सब उनको देख देख के बाग बाग हो रहे हैं। सीता की सहेलियाँ देख देख के निहाल हो रही है, हाय जीजू कितने अच्छे हैं, हाय जीजू कितने अच्छे हैं। सीता के कान में मंत्र घोल रही है कि जीजू इतने प्यारे हैं। पर सीता जी कैसे देखें, भारतीय नारी है, अपनी शादी ब्याह में पति को यूँ देखे तो लोग कहेंगे बेशर्म नहीं कि नीचे मुंह कर <laughs> कैसे देखे जा रही है घूर घूर के। तो वो बेचारी क्या करे सीता जी। तो इसीलिए विज्ञान तकनीक का आविष्कार हुआ है यहीं से। सीता ने क्या किया, उनके हाथ में कंगन है, शीशे जैसा है, दर्पण जैसा। कंगन को इस एंगल पे सेट कर लिया कि उसमें राम का चेहरा दिख रहा है और नजरें लगातार कंगन पे ही टिकी हुई है। और लोग कह रहे कितनी सुशील लड़की है, इसका इसका सिर लगातार झुका हुआ है, इतनी सुशील कन्या आज तक देखी नहीं हमने। <laughs> सुने आपने ये वाला प्रसंग? ये कवितावली का प्रसंग है।
क्या है? कंगन के नक्की परछाई, या ते सब सब सुधी भूल गई, कर टेकी रही पलटारत नहीं। राम को रूप निहारती जानकी, कंगन के नग की परछाई, या ते सब सुधी भूल गई, कर टेकी रही पलटारत नहीं। एकदम कंगन के नग में परछाई देख रही है और सखियाँ बोले जा जीजू बहुत क्यूट है, आप देखो तो कह नहीं, मैं कैसे देख सकती हूँ, मैं कैसे देख सकती हूँ। तो सीता जी ऐसी शरारती सोच के आपको अच्छा लग रहा है, खराब लग रहा है? अच्छा है भाई, इंसान के रूप में दिखे ज़्यादा अच्छा है, ऐसे देवताओं और रोबोट्स में खास अंतर थोड़ा ना होता है। तो अलाउद्दीन ने किसी पात्र में पद्मावती की छवि देखी, रिफ्लेक्शन, और जैसे ही रिफ्लेक्शन देखा, और लंबे वाला बेहोश नहीं हुआ, हल्का सा उसे मतलब मार डाला वाली फीलिंग जो होती है ना, वो फीलिंग आ गई। और उसने ठान लिया कि ना, अब तो नहीं जाऊँगा। पर बात बात आगे बढ़ चुकी थी, अब जाना ही था। उसके बाद कुछ तो करना होगा। अंत में ये हुआ कि चलिए मैं जाता हूँ, अलविदा, बहुत अच्छा लगा, बारह साल अच्छे गुजरे हमारे और अब अब जाना चाहिए। ये क्या है कि महल के गेट तक छोड़ने के लिए रत्न सेन क्या है कि आइए आपको सी ऑफ़ कर देते हैं बाहर तक कम से कम। तो गोरा बादल ने कहा भी था कि नीच आदमी है, इससे थोड़ा दूर रहना, लेकिन वो नहीं समझा। हेमर्शिया भी तो करना है, कहानी कैसे बढ़ेगी आगे? तो गेट तक छोड़ने गया, वहाँ उसने अपना तामझाम पसार रखा था। और जैसे ही रत्नसेन गेट के पास पहुँचा, उसके लोगों ने रत्नसेन को तुरंत किडनैप किया और लेके भाग गए। भाग कहाँ गए? बाहर उसका जो बना हुआ था सेना का पूरा इलाका, वहाँ ले गए। अब तो गढ़ में हड़कंप मच गया। पद्मावती परेशान, नागवती परेशान, ये क्या हो गया? और जब तक वो कुछ कर पाते, सेना बहुत छोटी इनके पास इनकी सेना में इतनी ताकत थी कि वहाँ जाके छुड़वा के ले आए उसको। ये था कि गढ़ में है तो इनको हराना मुश्किल काम है, लेकिन गढ़ के बाहर निकल जाएँगे तो सेना बहुत कमज़ोर है। और अलाउद्दीन रत्न सेन को लेकर दिल्ली चला गया। जेल में उसको डाल दिया वहाँ जाके, लोहे की जंजीरों में बाँध दिया। और मैसेज भिजवा दिया एक दूती के माध्यम से कि देखो, रत्न सेन के ज़िंदा रहने की अकेली शर्त है कि पद्मावती दिल्ली आ जाए, अलाउद्दीन की रानी बन जाए और रत्न सेन को छोड़ देंगे, उसके बिना नहीं छोड़ेंगे। और कुछ टाइम वाइम तक वेट करेंगे, उसके बाद फिर हम उसको रखेंगे भी क्यों? खर्चा तो होता ही है ना हमारा, मार देंगे उसको।
अब पूरे राज्य में शोक की लहर दौड़ गई है। शोक। शोक की लहर दौड़ गई है। कैसे करें? इतने में एक पड़ोसी राजा कुंभलनेर एक जगह है। कुंभलनेर का शासक था देवपाल नाम का आदमी। देवपाल भी ताक में था कि काश पद्मावती से मेरा विवाह हो जाए, पर कंडीशंस वैसी नहीं थी। जैसे मारिश भी ताक में तो था ही, पर कंडीशंस वैसी नहीं थी। और बाद में जब कंडीशंस अनुकूल बनी तो मारिश ने अपने तरीके से प्रपोजल दे ही दिया। अब देवपाल को लगा कि अब अलाउद्दीन की कैद में गया है, लौट के तो नहीं आएगा, तो क्यों ना मैं भी एक बार प्रयास कर लेता हूँ। उसने अपनी एक दूती कुमुदनी को भेजा कि जाओ और थोड़ा सा उसको समझाओ बुझाओ। पद्मावती के पास गई, उसने कहा कि मैं श्रीलंका की रहने वाली हूँ। तो पद्मावती से मिली, दोनों सहेलियाँ बन गई और बाद में उसने कहा कि देखो मेरी बात मानो, रत्नसेन गया, अब नहीं आएगा, गया, मेरी बात मानो, देवपाल से शादी कर लो, बहुत सुशील युवक है, अच्छा राजा है, कोमलनेर का राजा है, राजधानी तो बदलेगी, स्टेटस तो वही रहेगा तुम्हारा, वहीं चलो। इसको इतना गुस्सा है पद्मावती को, उसको केवल मना नहीं किया, उसको पिटवाया ठीक तरीके से, उसको पिटवा के भेजा कि तेरी इतनी हिम्मत हो गई ऐसे बोलने की। और उसके बाद उसने सारे सामंतों को बुलाया, सामंतों से कहा कि कैसे बचाएँगे अपने राजा को। सामंत सारे इधर देखें उधर देखें कि हम कैसे बचाएँगे। उसने थाली में बीड़ा रखा, बीड़ा, बीड़ा। राजस्थान में बीड़े का बड़ा महत्व है, पान का बीड़ा होता है। अगर किसी ने उठा लिया ना, इसी का मुहावरा है बीड़ा उठाया। अगर किसी ने पान का बीड़ा उठा लिया, इसका मतलब अब ये मेरी ज़िम्मेदारी है, अब मेरी ज़ुबान है, और ज़ुबान के लिए सच्चा राजपूत कट जाएगा जाएगा पर झुकेगा नहीं। मतलब बात में वज़न होना चाहिए, हमने कह दिया तो कह दिया, पीछे नहीं हटेंगे। अंत में दो सामंतों में गोरा और बादल, जो कि एक ही परिवार के लोग हैं, गोरा बूढ़ा है, बादल जवान है। उन्होंने बीड़ा उठाया कि पटरानी जी हम रत्नसेन जी को बचा के लाएँगे। अब पद्मावती बहुत खुश कि चलो किसी ने तो मेरा साथ दिया। फिर योजना बनी कि बरसात का समय है, इस समय ठीक नहीं होगा, बरसात खत्म होने के बाद हमला करना ठीक होगा। योजना बनी गुपचुप। सोलह सौ एक पालकियाँ तैयार हुई हैं, हर चीज सोलह सौ सोलह हजार ही होती है, या यहाँ भी सोलह हजार ही, पता नहीं सोलह सौ या सोलह हजार पालकियाँ तैयार हुई, जिसमें सारे सैनिक बैठे और एक मुख्य पालकी, राजपालकी, जिसमें एक लुहार बैठा। ये चले दिल्ली की ओर। सूचना भिजवाई गई कि पद्मावती अलाउद्दीन की पत्नी बनने के लिए दिल्ली आ रही है, लेकिन क्योंकि वो स्थायी रूप से आ रही है तो अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करने के लिए चाहती है कि अपने पुराने पति से, रत्नसेन से मिलके उसको घर की चाबियाँ सौंप के आए ताकि उसके मन पर बोझ ना रहे।
अलाउद्दीन इतना बड़ा बेवकूफ़ निकलेगा मुझे उम्मीद नहीं थी, लेकिन इतना बड़ा बेवकूफ़ था, बोला हाँ हाँ ठीक रहेगा ठीक रहेगा। जैसे रत्नसेन इतना बड़ा बेवकूफ़ था कि अपने महल से ही किडनैप हो गया, ये भी थोड़ा समझ में नहीं आता है। तो दोनों कंपटीशन है बेवकूफ़ी का, कौन ज़्यादा बड़ा बेवकूफ़ है, और दोनों बड़े योद्धा हैं, बड़े राजा है। इससे मुझे राजाओं पे आस्था ही खत्म हो गई जब से मैं इनकी कहानी पढ़ने लगा। तो उसने कहा हाँ हाँ अच्छी बात है, तुम चाबियाँ सौंप के आओ, ठीक रहेगा, निश्चिंत होके आओ, ये सब उसको लगा। जेलर जो था वहाँ का, जेलर आपको पता है हर जगह, सुकरात जिस जेल में था वहाँ भी रिश्वत चल गई थी। यहाँ दस लाख मुद्राएँ उस जेलर को दी गई और उससे कहा कि देखो हमारा साथ दो, वो तैयार हो गया दस लाख मुद्राओं के लिए। उसने कहा अब इसको मैं मर भी जाऊँगा तो कोई बात नहीं, मेरा परिवार कम से कम सुरक्षित रहेगा। रत्नसेन से मिलवाया, राजपालकी के पास रत्नसेन आया, उसके अंदर से लोहार निकला, उसने उसके बंधन काटे, साढ़े सोलह सौ या सोलह हज़ार सैनिक बाहर निकले और उनमें से गोरा बादल भी थे। गोरा बूढ़ा था, बादल जवान था। गोरा ने बादल से कहा कि बेटा तुम ऐसा करो, रत्नसेन जी को लो और चित्तौड़ पहुंचो, मैं इनको देखता हूं। जो बादल था ना, बड़ा जवान था, उसे गौना होने वाला था, शादी की उम्र में आया था। उसकी माँ ने कहा कि बेटा मत जाओ। उसने कहा तुम राजपूत की माँ हो, तुम्हें शर्म नहीं आती ऐसे बोलते हुए? सच्चा राजपूत ऐसा होता है? माँ ने कहा अच्छा जाओ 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 जाओ, कोई बात नहीं, गाली मत दो कम से कम। जिससे उसका विवाह होने वाला था उसने एक बार बोल दिया कि आप मत जाइए प्लीज। उसने कहा वापस लौट के नहीं आऊंगा ऐसे बोलेगी तो, ठीक से बोल, हाँ जाइए जाइए, तिलक लगाओ, जाइए जाइए। बड़ा वीर आदमी है बादल। पर गोरा को पता था कि इस युद्ध में मरना ही है बेसिकली। तो बादल से कहा बेटा तू रत्नसेन को लेके जा, उनको बचाओ, इधर मैं देखता हूँ, मेरी उम्र वैसे ही पूरी हो गई है तो कोई बात नहीं। फिर उन सोलह सौ या सोलह हजार सैनिकों के साथ अलाउद्दीन को पता लगा, अरे धोखा हो गया, शोक हो गया। उसने अपनी सेना भेजी, इधर से ये सोलह हजार या सोलह सैनिक लड़ रहे हैं, झगड़ा चल रहा है चल रहा है। इतने झगड़े के बीच में वो पहुंच गया चित्तौड़ स्पीड से। अलाउद्दीन की सेना पीछे पीछे चित्तौड़, उनको रास्ता भी याद था, पहले भी यात्राएं कर चुके थे। अब बड़ा मजेदार सीन है, रत्नसेन और बादल और कुछ और सैनिक आगे आगे चल रहे हैं, चित्तौड़ पहुंचे हैं, ये दिल्ली से चित्तौड़ की ओर चल पड़े हैं। दो ढाई दिन का गैप है केवल। और ये जैसे ही पहुंचा पूरे राज्य में खुशियां खुशियां, रत्नसेन जी लौट आए हैं, रत्नसेन जी लौट आए हैं। सोलह सौ लोग मर गए हैं, कोई बात नहीं, लेकिन रत्नसेन जी लौट आए हैं, रत्नसेन जी लौट आए हैं। दोनों रानियां खुश। पद्मावती ने घोड़ों के पैरों को अपने हाथों से सहलाया जो उसको लेके आए। और तब पता लगा कि गोरा की मौत हो गई, सैनिक मर गए, शोक हुआ उनकी मौत पर थोड़ा सा।
अब ये पद्मावती भी कम थोड़ना है। पति बेचारा इतनी मुश्किल जान बचा के आया है। तो ठीक से दो चार दिन प्यार मोहब्बत से बात करनी थी, उसके बाद कुछ बातें बतानी थी। अभी आके बैठे तो पानी वानी पिया, उसने कहा, और बताओ, सब ठीक रहा इस बीच में? उसने कहा, अरे क्या ठीक रहा? देवपाल की दूती आई थी, बोली, मुझसे शादी करो, देवपाल ने कहा है। मैंने उसको पीट के भगा दिया। रत्न बोला, देवपाल कितनी हिम्मत हो गई? बोली हाँ देखो इतनी हिम्मत हो गई। बोला, मैं भी आता हूँ। बोली, पानी वानी चाय वाय तो पी लो। बोले, पहले राजपूत हूँ सच्चा में, पहले इसको निपटाना होगा। देवपाल की इतनी हिम्मत हुई कि मेरी एब्सेंस में मेरी पत्नी के पास प्रस्ताव भेजा उसने, छोड़ूँगा नहीं उसे। सैनिकों से बोला, तैयार हो जाओ। बोले, सर, अब तो तैयारी है, अभी तो आए ही थे हम हम अभी तैयार से अतैयार हुए ही कहाँ थे कि फिर से तैयार होना पड़े। बोले, अब कहाँ जाना है सर? अलाउद्दीन की तरफ़ जाना है, कहाँ जाना है? बोले, नहीं, अब देवपाल की तरफ़ जाना है, कुंभलनेर। चलो कुंभलनेर। अब मजेदार बात है, ये दिल्ली, ये चित्तौड़, ये कुंभलनर, कुंभलनेर, ये सेना यहाँ से यहाँ आ रही है, अभी यहाँ पहुँची है। ये यहाँ पहुँच के चैन नहीं ले रहा, ये यहाँ गया युद्ध लड़ने के लिए। और देवपाल यहाँ बैठा हुआ है, उम्मीद में कि पद्मावती आएगी, पर उसके पति आ रहे हैं सेना के साथ। और उससे जाके उसको ललकारा, देवपाल इतना बड़ा मर्द निकल बाहर, आज हमने। वो भी आ गया। दोनों की उम्र अठारह प्लस है, राजपूत हैं ही। तो अब समय आ गया है कि युद्ध होना चाहिए। और दोनों में युद्ध हुआ और युद्ध में देवपाल मारा गया। भाई नायक की प्रतिष्ठा बढ़ानी है तो देवपाल तो मरना ही मरना है, सीधी सी बात है। देवपाल मरा, किंतु मरते मरते उसकी सेना ने भी इतना घाव दे दिया है कि रत्नसेन भी बहुत चोटिल है। जैसे पृथ्वीसेन था ना, लौट के आ रहा था, चोटिल था, केंद्र को मार तो दिया किंतु चोटिल हो गया था वैसा ही। देवपाल मर गया है। अब रत्नसेन और उसकी सेना लौट रही है। ये सेना यहाँ तक आ चुकी है, अब ये सेना यहाँ आ गई है, ये सेना भी यहाँ आ गई है। समझ रहे सिचुएशन क्या सिचुएशन है? रत्नसेन के बारे में खबरें आ रही हैं कि ज़िंदा है लेकिन घायल है, घायल है। दोनों स्त्रियाँ चिता तैयार करके बैठी हैं कि अगर मरेगा तो सती हो जाएँगे, बच गया तो लकड़ी वापस भेज देंगे, क्या हो गया। तो मतलब तैयारी कर ली है कि जो भी होगा देख लेंगे वैसा ही। और यहाँ पहुँचते पहुँचते खबर आई कि रत्नसेन जी नहीं रहे। <laughs> शोक हो गया। अब तुम नहीं बोल रहे, मैं ही बोले जा रहा हूँ। अपनी मूल प्रतिभा ऐसे मत छिपाओ भाई, बोल दिया करो बीच में, शोक है ना, बड़ा अच्छा लगता है सुनने में, लगता है कि आचार्य चंद्र, वो कौन से जयशंकर प्रसाद बोल रहे हैं खुद ही, ऐसा लगता है।
ठीक है? तो उसके बाद क्या हुआ? शोक हो गया। रत्नसेन जी मर गए। अब रत्नसेन की लाश यहाँ पहुँची है। और दोनों रानियाँ एकदम सोलह श्रृंगार करके तैयार हैं सती होने के लिए। क्योंकि भारत में कंसेप्ट ये भी कि औरत अगर सुहागन मरे तो उसकी बात अलग होती है। ये तो विधवा हुई, लेकिन वैधव्य में मज़ा है साथ साथ जल के राख हो जाने में। वरना भारत में हिंदू धर्म में कोई महिला सुहागन मरे तो उसका इतना तैयार करते हैं, एकदम लाल रंग की साड़ी वाड़ी पहना के कि सुहागन मरी मज़ाक समझते हैं। पति कैसे ही मरे वो सफ़ेद में ही जाता है, उसको कोई नहीं पूछता है। <laughs> पत्नियों का थोड़ा सा अलग रहता है। तो चिताएँ सज गई हैं। रत्नसेन, पद्मावती और नागमती साथ साथ जल के राख हो रहे हैं। इतने में अलाउद्दीन की सेना ने गढ़ का दरवाज़ा तोड़ दिया है और सैकड़ों नारियाँ एक साथ एक विराट अग्निकुंड में जौहर कर रही हैं। उन्हें नहीं पता कि उनका पति बाहर जीता, हारा, ज़िंदा है या मर गया है। जौहर का मतलब इस आशंका से कि हमारे साथ कुछ बदतमीजी होने वाली है, हम जान दे देंगे। और सती का मतलब इस निश्चित सूचना के साथ कि पति की मृत्यु हो गई है, उसके साथ खुद को जला के राख कर लेना। तो चिताएँ जल रही हैं। अलाउद्दीन की सेना ने दरवाज़ा तोड़ा। अलाउद्दीन को भनक लग गई है कि कुछ गड़बड़ ना हो जाए। तेज़ी से पागलों की तरह आ रहा है कि पद्मावती को कैप्चर कर लूँ किसी तरह से। लेकिन जब तक वो पहुँचा, तब तक तो पद्मावती जल के राख हो गई। नागमती भी राख, बहुत सारी स्त्रियाँ राख हो गई जल के। और उसे पता चला कि पद्मावती की राख ये है। और फिर क्या हुआ? ज़िंदगी भर जिसके लिए संघर्ष किया, बारह साल फिर ये अंत में क्या हाथ लगा? हाथ कुछ लगा नहीं। तो फिर बड़ा दुख भरे मन से उसने दो मुट्ठी राख उठाई और वहाँ पर डाल दी। जो इस्लामिक परंपरा है, जब किसी की कब्र बनाते हैं तो वहाँ पर दो मुट्ठी राख या मिट्टी डालते हैं। और फिर वही बैकग्राउंड से कुछ कविताएँ फूटनी शुरू होती हैं। और वही वाला भाव, मानुष प्रेम भयो बैकुंठी, नहीं ते कहा छारेक मुठी। कि मनुष्य के जीवन में प्रेम हो तो प्रेम बैकुंठी है, वरना क्या है? एक मुट्ठी राख के समान जीवन है, ये वाला भाव। अब यहाँ तक तो कहानी लगभग वही है जो आपने देखी है फ़िल्म में, है ना? इसके बाद अचानक एक छंद आता है और वो छंद पढ़ के समझ में आता है कि अरे बाप रे बाप, जायसी ने बुड़बक बना दिया हम सबको। बुड़बक समझते हैं आप लोग? क्या होता है बुड़बक? बेवकूफ़, है बेवकूफ़ बना दिया।
और जायसी उस छंद में कह रहे हैं कि अरे ये जो मैंने कविता सुनाई है ना, ये ऐसा नहीं है, इसमें इसका मतलब ये होता है, इसका मतलब ये होता है, इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है, इस तरह से समझोगे तो समझ में आएगी। जैसे माया अलाउद्दीन सुल्तानू, अलाउद्दीन जो सुल्तान है उसको माया समझना बस। गुरु सुवा जही पंथ दिखावा, बिनु गुरु जगत को निर्गुण पावा। तोता है ना, तोता नहीं है, गुरु है। गुरु के बिना जगत निर्गुण होता है। नागमती यह दुनिया धंधा, नागमती नागमती नहीं है, दुनियादारी है बस और कुछ नहीं है। पद्मिनी क्या है? बुद्धि है। पद्मिनी की बुद्धि समझो, हिय को सिंगल समझो, सिंगल द्वीप को हिय समझो, हृदय समझो। और ये पढ़ के अचानक एक प्रश्न उठता है कि क्या पद्मावत एक अन्योक्ति है? यानी अब तक जो पढ़ा वो सब ऐसे ही था, इसका असली अर्थ कुछ और ही है, अप्रस्तुत अर्थ कुछ और ही है। और यहीं से एक प्रश्न पैदा हुआ कि क्या हम पद्मावत को अन्योक्ति की तर्ज पर समझें या समासोक्ति की तर्ज पर समझें। खैर, कहानी समझ में आ गई आप लोगों को पूरी की पूरी? हाँ। सही बताएँ तो ये बकवास बात है, शुद्ध बकवास है। हम लोग एक भी कल्पना कर नहीं सकते। और सोचेंगे इतना हमें अंडर एस्टिमेट करता है बार बार। कभी बोलता है कि आपकी पर्सनैलिटी में आपका कुछ भी नहीं है, सब कुछ जीन का है, एनवायरनमेंट का है, आदि आदि आदि। एक आपको चैलेंज दे रहा हूँ थ्रू आउट लाइफ, अभी आधे घंटे में नहीं करना है, जिंदगी भर में करना है, जब हो जाएगा बता दीजिएगा। एक ऐसी कल्पना पेश करनी है जो प्योर इमेजिनेशन, शुद्ध कल्पना हो, ठीक। जिस कल्पना में कोई भी हिस्सा आपके जीवन के अनुभवों पर आधारित ना हो। जल्दबाजी मत कीजिए, पहले समझ लीजिए बात को, फिर ऐसे ऐसे कर रहे हैं, ऐसे ऐसे। हड़बड़ी ठीक नहीं है, सावधानी हटी दुर्घटना घटी, अभी घट जाएगी दुर्घटना। एक ऐसी कल्पना करनी है जिसमें आपके जीवन के अनुभवों की भूमिका जीरो हो। मैं समझा देता हूं बात को। जैसे आप कहेंगे राइट ब्रदर्स ने पहली बार हवाई जहाज का डिजाइन बनाया, उन्होंने ऐसे बोलते हैं ना कि उन्होंने बनाया, इस पर भी आजकल डिबेट चल रही है। हवाई जहाज का डिजाइन कुछ नहीं है, मैंने पक्षियों को उड़ते हुए देखा है, उड़ना मैंने वहां से ले लिया। मैंने वस्तुओं को दुनिया में देखा है, मैंने वस्तुएं जो उड़ती नहीं हैं और पक्षी जो उड़ते हैं, पक्षियों में से पक्षी हटा के उड़ना ले लिया, वस्तुओं में से नहीं उड़ने वाली हटा के वस्तु को ढांचा ले लिया, दोनों को मिला के उड़ने वाली वस्तु बना दी। इतना ही मसला है।
ये शुद्ध कल्पना नहीं है। आपने विभिन्न अनुभवों से कुछ कुछ लेके एक नया जटिल अनुभव क्रिएट कर दिया, इतना ही मामला है। आपको एक ऐसा बोलना है जो आप कहें कि मैं इसमें जो बोलने वाला हूं शुद्ध कल्पना है और वाक्य सार्थक होना चाहिए। यानी कि आप कहें जू घा हू हो गया ये कल्पना है, तो मैं इसमें मैं क्या कर लूंगा उसके बाद, क्योंकि इसका अर्थ आप भी नहीं समझ रहे, मैं भी नहीं समझ रहा, तो बात समझ में आनी चाहिए। कोई ऐसा सार्थक वाक्य जिसके मूल में आपके जीवन का कोई अनुभव या सामाजिक जीवन का कोई अनुभव शामिल न हो, जो प्योर इमेजिनेशन पर बेस्ड हो। इसके साथ लिखिए एच डब्ल्यू फॉर लाइफ, जिंदगी भर के लिए होमवर्क है, जिस दिन मिले ले आइएगा। अभी से बता रहा हूं, एक भी वाक्य नहीं मिलने वाला है। कितना ही जोर लगा लीजिए, कितना भी जोर लगा लीजिए, नहीं मिलेगा। मिल रहा है, अभी से मिल गया। प्लेटो को नहीं मिला था, अरस्तु वरस्तु सब मर गए कोशिश कर करके, समझे? थोड़ा पहले सुन लो कौन कौन मर गया है। <laughs> वो सब बेचारे कोशिश कर करके थक गए, एक वाक्य नहीं बना पाए, और यहाँ पांच छह लोग वाक्य बनाने में तुले हुए। थोड़ा धैर्य रखिए। मैं जानता हूं कि प्लेटो आपके सामने कुछ नहीं था, शंकराचार्य आपसे कमजोर है, मैं जानता हूं, लेकिन फिर भी थोड़ा समय दीजिए उन लोगों को भी, और इतना जल्दी क्यों अपमान करना चाह रहे हैं उन सभी का, थोड़ा सा आराम से। इसलिए जब मैं पढ़ता हूं कि कुछ कथानक काल्पनिक होते हैं तो मुझे बड़ी हंसी आती है बेसिकली कि ये क्या बकवास है, शुद्ध कल्पना से कथा कैसे बन सकती है, असंभव है। लेकिन फिर हम एक लेमैन मीनिंग में बात कर लूंगा। तो इतिहास कल्पना के मामले में बेसिक बात कि दरअसल कुछ भी कल्पना है नहीं, जो कुछ भी आप कल्पना के तौर पर कहेंगे वो किसी न किसी रूप में पहले कही गई बातों का एक क्या होगा, समन्वय होगा, गठजोड़ होगा, सामंजस्य होगा, मिक्सिंग होगी, यही कुछ होगा। और इसी तरह से कोई रचना केवल प्रख्यात भी कैसी होगी? अगर आप इतिहास को वैसा का वैसा लिख देंगे तो तो इतिहास है। जब तक इतिहास में कल्पना शामिल नहीं होगी साहित्य बनेगा नहीं, शुद्ध कल्पना हो नहीं सकती। इसलिए किसी भी रचना के कथानक में न शुद्ध इतिहास हो सकता है, न शुद्ध कल्पना हो सकती है, होगी मिक्सिंग ही। आपको केवल इतना समझना होता है कि मिक्सिंग का अनुपात कैसा है और मिक्सिंग के पीछे की जो वैचारिकी है वो कैसी है, वो अच्छी है या बुरी है, सिर्फ ये समझना है, ठीक है। तो पद्मावत का पहला हिस्सा मिथक या दंत कथा, दंत कथा का वही मतलब होता है जो बहुत प्रचलित कथा है, हर व्यक्ति जो कहानी सुनाता रहता है पर उसके पक्ष में कोई प्रमाण नहीं होता है। तो दंत कथा कौन सी ली है इन्होंने? हीरामन सुआ और पद्मिनी रानी, या पद्मिनी रानी और हीरामन सुआ।
और शुक्ल जी ने ऐसा बताया कि ये कहानी चलती है अवध के इलाके में। आजकल हो सकता है कि उतनी प्रचलित ना रही हो, लेकिन परंपरा में खूब प्रचलित रही है। तो जायसी ने क्या किया, रचना के पहले हिस्से में पद्मिनी रानी और हीरामन सुए की कहानी उठा ली। और ये कहानी इतनी फ़ेमस तो है ही कि जैसे मैं तो हरियाणा का रहने वाला हूँ तो हमने वहाँ भी सुनी हुई थी ये कहानी बचपन में। तो हमारा अनुमान है कि अवध के लोग तो सुनते ही होंगे, क्योंकि वहाँ की तो ये कहानी मानी जाती है। लेकिन इसको भी वैसा का वैसा नहीं लिया। ये कहानी इतनी प्रसिद्ध है, इतनी प्रसिद्ध है, असल में कोई बात बहुत प्रसिद्ध हो जाए तो लोग उसको इतिहास मानने लग जाते हैं। जैसे व्हाट्सएप विश्वविद्यालय में एक ज्ञान बहुत दिया जा रहा है कि जवाहरलाल नेहरू मूल रूप से मुसलमान थे, मुसलमान खानदान से आए थे। ये बात इतनी बार इतनी बार व्हाट्सएप विश्वविद्यालय में आ चुकी है कि मेरे घर के कुछ लोग सच में मानते हैं कि ऐसा ही था। उनमें से अधिकांश की उम्र साठ सत्तर के पार है तो उनको समझाने का प्रयास व्यर्थ है। और वो न केवल ये जानते हैं, बल्कि सबको बताते हैं, मौका मिलता है कि यार नेहरू तो मुसलमान था, उसी से बचना है, देश को उसी ने बर्बाद किया है, मोदी जी ही बचा सकते हैं देश को। उनके भीतर ये बात इतनी गहराई तक समा गई है कि उनको समझाना व्यर्थ है। आप कहें कौन सी किताब में पढ़ा है, वो बोलेंगे तुम जो किताब पढ़ते हो ना वो मार्क्सवादियों की किताबें हैं, सच्ची किताब नहीं है वो। आप कहेंगे सच्ची किताब कौन सी, बोले ये हमें भी नहीं पता है, लेकिन कोई है सच्ची किताब, कोई है सच्ची किताब जिस सच्ची किताब में सब बात लिखी हुई है। पूरा नाम वाम बताते हैं कि इनके दादाजी का नाम गाजी खां, ये अली खां, वो वली खां, पता नहीं क्या क्या नाम बताते हैं कि वो सब एकदम। तो कभी कभी क्या होता है, कुछ बातें इतनी प्रसिद्ध है, मुझे किसी ने बड़ा अच्छा कमेंट किया, एक बात जो मैं भी सोचता था कि वो इतिहास में है, पता लगा कि वो गलत बात है। एक कथन भारतीय राजनीति में बहुत प्रसिद्ध है कि जब उन्नीस सौ इकहत्तर में, उन्नीस सौ इकहत्तर में इंदिरा गांधी जब फिर से पीएम बनी, पहले वो 67 में जब ये लाल बहादुर शास्त्री चले गए छियासठ में ही, तब बनी। सड़सठ में इलेक्शन हुए, मोरारजी ने बहुत परेशान किया, बनी पीएम, बस काम चलाऊ बनी, और मोरारजी वित्त मंत्री उप प्रधानमंत्री बन के तबाह किए हुए थे उनको एकदम। ऐसा मामला कि प्रधानमंत्री कह रहे हैं ये और वित्त मंत्री कह रहे हैं नहीं ये नहीं होगा, वित्त के मामलों में। तो इंदिरा गांधी को लगा ये बहुत तबाह करेगा। अंत में उन्होंने 71 में अपना टेन्योर पूरा होने से पहले ही जो लोकसभा भंग कर दी, चुनाव करवाया। सारे बूढ़े इकट्ठे हो गए एक तरफ, और ये गूँगी गुड़िया जिसको माना गया था गलती गलतफहमी हो गई थी, वो एक तरफ थी। सारे राजे रजवाड़े उसके खिलाफ हो गए थे, और उस इलेक्शन में जनता ने सारे बूढ़ों को रिटायर कर दिया, सारे रजवाड़ों को समझा दिया कि टाइम तुम्हारा निकल गया है, अब लोकतंत्र है, अपने अपने घर को अब हेरिटेज होटल में कन्वर्ट करो, उससे कमा के अपना खाना खाओ, टीवी पर्स खत्म करेंगे तुम्हारे।
तो इंदिरा गांधी सुपर कॉन्फिडेंस में थी उस साल, ऐसा जीत के आई। फिर किसी ने कहा कि मैडम, अब आपको केवल एक चीज़ रोक सकती है खुदा बनने से, वो है भारत का संविधान। बोले, ये क्या होता है? देखो। और उसमें अगले छह साल में चौबीसवें से बयालीसवें तक के संविधान संशोधन ऐसे निपटाए उन्होंने, लाइन से, और सबसे बड़े बड़े संशोधन सारे उस समय में हुए। और उसी बीच में किसी ने बताया कि मैडम, पाकिस्तान बहुत परेशान कर रहा है, बांग्लादेश में दिक्कत आ रही है, मतलब पश्चिम पाकिस्तान में दिक्कत आ रही है, पूर्वी पाकिस्तान में। इंदिरा गांधी बोली अच्छा तोड़ दो इसको। फिर सेना के लोग बोले मैडम ऐसे नहीं होता है, पर इतना आसान मामला नहीं होता। बोले आसान मुश्किल क्या होता है, करो ना। तो सेनापति ने कहा मैडम अभी टाइम ठीक नहीं है, सर्दियों में कर पाएँगे, उस समय मैनेज करना आसान होगा। तो मानेक शॉ से बोले सर्दियों तक वेट करियो, ध्यान रखना, वरना तुम सेना में नहीं रहोगे। तो सर्दियाँ हुई तो फिर तीन दिसंबर को शुरू, सोलह को समाप्त। सोलह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को बधाई हो, बांग्लादेश हुआ है, बधाई दी, पोता हुआ है। सब लिख के मत आना, अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय संबंध बिगड़ जाएँगे हमारे। हमारी अभिव्यक्ति की स्वाधीनता में एक रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है कि देशों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध जिससे खत्म होता है वो अभिव्यक्ति खतरनाक है। तो लिख के मत आना ये सब, प्राइवेट बात की अलग बात है। और उस समय एक कथन बड़ा प्रसिद्ध हुआ कि अटल बिहारी वाजपेयी ने संसद में कहा कि इंदिरा गांधी साक्षात दुर्गा का अवतार है। तब से ये बात इतनी प्रचलित है, इतनी प्रचलित है, मैंने कम से कम पांच छह किताबों में पढ़ी ये बात कि अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा कि इंदिरा गांधी साक्षात अवतार है दुर्गा का। सोलह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर के दिन कहा उन्होंने, पब्लिक स्टेटमेंट दी। तो मैं भी ऐसा ही मानता था। कल परसों एक विद्वान के साथ बैठा हुआ था, उस विद्वान ने कहा कि सबसे बड़ा मिथक है हमारे समाज का। अटल बिहारी वाजपेयी ने लेटर टाइम में कई बार ये बात कही कि मैंने ऐसा कभी नहीं कहा, मैंने ऐसा कभी नहीं बोला है। मैं जो कहना चाह रहा हूं, कई बार ऐसा होता है कि एक गलत बात इतनी दोहराई जाती है कि हमें लगने लगता है कि वो इतिहास है। और पद्मावत का पहला हिस्सा ऐसा ही है, है मिथक, पर इतनी बार दोहराई गई है कि लगने लगता है कि इतिहास है। तो आपको स्पष्ट रहना है कि पहले हिस्से में इतिहास नहीं है, एक लोक कथा है। लेकिन लोक कथा में भी इनको लगा थोड़ा सा कल्पना शामिल कर देता हूं। कल्पना क्या शामिल कर दी? पद्मिनी रानी जो भारतीय लोक कथा में भारत की ही रानी थी, उसको बता दिया कि सिंगल द्वीप की राजकुमारी है।
तो अब आपको यह भी समझना है कि यदि कोई कवि कल्पना कर रहा है तो कल्पना करने की जायज़ वजह होनी चाहिए। बिना बात के की गई कल्पना जो होती है ना, उसको कल्पना कहते हैं। तो कल्पना नहीं है, कल्पना करनी है। कल्पना की जायज़ वजह होनी चाहिए, वरना उसका क्या फ़ायदा? बिना बात के क्यों कल्पना कर रहे हो भाई? वजह होनी चाहिए ना। जयसिंह ने ऐसा क्यों किया? इसके दो कारण हैं। एक कारण तो सिंगल द्वीप को लेकर जो एक मिथकीय धारणा बनी हुई है, एक जो कंसेप्ट बना हुआ है, और वो कंसेप्ट बनाया किसने है? बनाया है गोरखपंथी साधुओं ने। ध्यान रखना, मच्छंद्रनाथ जी कहाँ गए थे? गोरखपंथी साधुओं की कल्पना है कि जब शिव परीक्षा लेते तो श्रीलंका में उसका एग्जामिनेशन सेंटर वहाँ पर है, और वहाँ साधक जाता है, वहाँ तरह तरह के आकर्षण, प्रलोभन, उनके बीच में यदि कोई बच जाए तो वो सिद्ध माना जाता है। और तरह तरह के प्रलोभन में एक प्रलोभन स्त्री का प्रलोभन है कि स्त्री का प्रलोभन तो वहीं ज़्यादा लागू होगा जहाँ स्त्री ज़्यादा सुंदर होगी। तो एक कल्पना उनकी थी कि सिंगल द्वीप में जितनी सुंदर स्त्रियाँ हैं वैसी स्त्रियाँ कहीं नहीं पाई जाती हैं। और तब कुछ मूर्खों ने कहा कि स्त्रियाँ चार प्रकार की होती हैं, उनमें जो बेस्ट है वो पद्मिनी होती है। पद्मिनी स्त्रियों का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? श्रीलंका में होता है। तो भारत के लोगों में ये धारणा बैठी हुई थी कि श्रीलंका की बात ही अलग है। श्रीलंका मतलब कई लोग श्रीलंका इसलिए भी चले जाते थे कि देख के तो है क्या है, फिर वापस आके सोचते थे कि जब हमारा इतना खर्चा हो ही गया तो बाकियों का भी होना चाहिए। लोग पूछ रहे अरे यार क्या बताएँ यार, अरे अरे यार श्रीलंका नहीं गए तो कहाँ गए तुम? सब जा रहे हैं, सब लौट के आ रहे हैं और सब एक दूसरे को गधा बनाए जा रहे हैं। जैसे खराब फ़िल्म देख के आने के बाद लोग बोलते हैं बहुत बढ़िया थी, बहुत बढ़िया है, ताकि इसके भी तो पैसे खर्च हो कम वक्त के, सिर्फ़ मेरे के खर्च हुए, इसके भी तो खर्च हो। तो शुक्ल जी ने थोड़ा सा रेशियल स्टेटमेंट देते हुए एक वाक्य लिखा है। नहीं समझ पाएँगे ना, उस दौर में ऐसी बातें लोग कह देते होंगे। देखिए, मौखिक में बोलना, अनौपचारिक माहौल में दोस्तों के बीच में बोलना अलग बात है। जब आप किताब में लिख के जा रहे हैं तो ये एक खतरनाक ट्रेंड है। आपके नोट्स में दिया है, दुनिया जानती है कि सिंगल द्वीप के लोग तमिल और सिंगली दोनों कैसे काले कलूटे होते हैं। पढ़ा है आपने? नोट्स में है। यहाँ पर पद्मिनी स्त्रियों का पाया जाना गोरखपंथी साधुओं की कल्पना है। आपके नोट्स में बाईं तरफ़ एकदम नीचे, कौन से पेज पर? पेज नंबर है तेरह। बाईं तरफ़ एकदम नीचे दो लाइन छोड़ के देखिए, मिल गया शुक्ल जी का वाक्य। दुनिया जानती है कि सिंगल द्वीप के या श्रीलंका के लोग कैसे काले कलूटे होते हैं। यहाँ क्या हो रहा है शुक्ल जी से दिक्कत क्या हो रही है? शुक्ल जी समझ नहीं पा रहे कि एक खास रंग का होना और सुंदर होना पर्याय नहीं है। इसी प्रकार से सांवला होना और असुंदर होना पर्याय नहीं है। पर यह समस्या शुक्ल जी की है, पूरे समाज की खोपड़ी में दिक्कत है, पूरे समाज की खोपड़ी में ही दिक्कत है।
तेरा तो रंग गोरा है, गोरी डर तुझे किसका है, तेरा तो रंग गोरा है, ऐसे ऐसे गीत। और नायिका की डिमांड है, चिट्टियाँ कलाइयाँ वे, तो मैनू शॉपिंग करा दे। नायिका कह रही है कि मेरी चिट्टियाँ कलाइयाँ, मेरी कलाइयाँ क्योंकि गोरी चिट्टी हैं, सफेद हैं, ये मेरी एलिजिबिलिटी है कि तू मुझे शॉपिंग करवा दे। तो मुझे शॉपिंग क्यों नहीं करवा रहा है, मेरी कलाइयाँ कितनी गोरी हैं। इसके अलावा नायिका में क्या ऐसी खास बात होती है कि उसे शॉपिंग करवाई जाए, करवाओ शॉपिंग मुझे। कितना अवमूल्यन है, सोच के देखिए, कितना ऑब्जेक्टिफिकेशन है, बेइंतहा किस्म का ऑब्जेक्टिफिकेशन। खैर, ये सारी ज्ञान की बातें एक तरफ, व्यवहार की बात एक तरफ। व्यावहारिकता में सुंदर और गोरे में एक अनिवार्य सहसंबंध हमारी खोपड़ियों में बन चुका है कि नहीं बन चुका है? बन चुका है। पुरुषों में चल जाता है क्योंकि पुरुष तो कमाएगा, कैसा भी चलेगा, लेकिन लड़की होनी चाहिए गोरी स्लिम। ये दो शब्द भारतीय समाज को ऐसे रटे हुए हैं, विवाह का कोई विज्ञापन पढ़ लीजिए तो लड़की के पेरेंट्स क्या लिखते हैं, गोरी और स्लिम कन्या हेतु ऐसा वर चाहिए, आए छह अंकों में, बाकी सब कुछ भी हो, आए छह अंकों, बाकी सिगरेट पीता हो, मुर्गा कच्चा खा जाता हो, कोई दिक्कत नहीं है हमें, बस आए उसके छह अंकों में हो। तो लड़के वाले सारे क्या लिखते हैं, उच्च धन कमाने वाला गौर सुवर्ण स्मार्ट लड़के हेतु गोरी एवं स्लिम कन्या चाहिए, जो घरेलू कार्य करने में दक्ष हो <laughs> और घर के बाहर जाने में रुचि बिल्कुल न रखती हो, खाली घर के अंदर ही काम सार निपटाए। यानी सुंदर नौकरानी चाहिए, सुंदर और स्मार्ट नौकरानी चाहिए, ये चलता है। खैर, ये तो इसलिए एक समाजशास्त्री ने कहा किसी भी समाज में रंग भेद, जाति भेद ये सब देखना हो ना, आप उस समाज के अखबारों के विवाह के विज्ञापन देखिए, वो उस समाज का लिटमस टेस्ट है। और उसने दिखाया कि मल्टीनेशनल्स में काम करने वाले भारत के जो विदेशों में रहने वाले लोग हैं ना, आईआईटी, उसके बाद चले गए अमेरिका, वहां काम कर रहे हैं, गूगल में काम कर रहे हैं और अमेज़न में काम कर रहे हैं, उनके शादी के विज्ञापन पढ़िए, उनमें से भी कम से कम 80-90% में जाति चाहिए अपनी ही। और फिर भारत में कुछ मूर्ख कहते हैं कि अब जाति व्यवस्था कहाँ रही है, दिखती तो नहीं है, देखो दो लोग साथ साथ बैठे हैं, जाति अलग अलग है, बैठे तो हैं साथ साथ। उन मूर्खों को ये नहीं समझ में आता कि इतना पढ़ा लिखा आदमी इतने पढ़ने लिखने के बाद भी विवाह के नाम पर जाति ही ढूंढ रहा है। तो समझना हो समाज को तो क्या करना है, विवाह के विज्ञापन देखने हैं और देखना अकेले में, वरना लोग कुछ और समझ लेंगे।
कि ऐसे प्रस्ताव आ ही नहीं रहा है, विज्ञापन देखने पड़ रहे हैं। तो जब भी देखो ऊपर हेडिंग बना लो, समाजशास्त्रीय अध्ययन, उसके बाद फिर उसको पढ़ो, ताकि कोई आए तो तुरंत बोलना कि टॉपिक सिलेबस है, नोट्स में दिया हुआ है। <laughs> ठीक। तो पहला भाग स्पष्ट हो गया आपको, मिथक प्लस कल्पना। सिंगल द्वीप की एक तो धारणा थी, दूसरा क्या था? जब लेखक प्रबंध काव्य लिखते हैं तो उसे स्कोप चाहिए होता है तरह तरह के वर्णन करने के लिए। और वर्णन का स्कोप तब बनता है जब वर्णन के लिए कोई जैसे यात्रा का संदर्भ बन जाए, वर्णन की संभावनाएँ। अगर लेखक चाहता है कि मैं खूब वर्णन करूँ, महाकाव्य जैसा कुछ लिख दूँ, वर्णन का स्कोप चाहिए। कोई ऐसी फ़िल्म आप याद कर पा रहे जैसे पूरी की पूरी फ़िल्म एक कमरे के अंदर ही शूट हो गई हो। पूरी फ़िल्म घर के बाहर ही ना निकली हो, या एक आध मिनट के लिए निकल गई हो बेशक, लेकिन आमतौर पर सारी फ़िल्म एक कमरे के अंदर ही शूट हो गई हो। ट्रैप हाँ ट्रैप भी एक अच्छी फ़िल्म है, ट्रैप है। और कोई? कौन सी? अच्छा मैं जानता नहीं हूँ। हाँ हो सकता है। एक फ़िल्म का नाम मुझे ध्यान नहीं आ रहा, मैं ज़िक्र करता हूँ, शायद आप बता पाए। विनय पाठक की एक फ़िल्म है, भेजा फ्राई, यस। एक फ़िल्म थी भेजा फ्राई, एक फ़िल्म है ट्रैप्ड। ट्रैप्ड है, trapped, T R A double P E D, trapped होगी ना। अगर आप इन फ़िल्मों को देखें, ट्रैप्ड हिंदी की फ़िल्म है, नाम इसका अंग्रेज़ी में है, और एक है भेजा फ्राई। अगर नहीं देखिए देख लीजिएगा, देखने लायक फ़िल्में दोनों देखनी चाहिए। तो पेन ड्राइव ले जाना, उसके अंदर भरवा के ले आना और फिर उसको देख लेना। तो अब आप ये बताएँ कि अगर कोई फ़िल्म ऐसी हो जो पूरी की पूरी एक कमरे या एक फ्लैट में ही केंद्रित हो, ट्रैप्ड एक फ्लैट की फ़िल्म है सिर्फ़, और भेजा फ्राई भी एक फ्लैट की फ़िल्म है, दो कमरे, उसी में सब कुछ चल रहा है, हँसी मज़ाक चल रहा है, तो उसमें क्या लेखक के पास बहुत वर्णन का स्कोप रहता है, बल्कि खतरा रहता है। हाँ, फ़िल्म के प्रोड्यूसर को सुविधा रहती है कि मंचन बड़ा आसान है, कैमरा दो तीन लेके आना है, दो ही कमरे में सारा शूट करना है, खर्चा बहुत कम होना है, आउटडोर है।